हेलो स्टूडेंट, तो हम लोग देखने जा रहे हैं लेक्चर नंबर 20 ELECTROSTATICS। देखो पूरा ELECTROSTATICS हम लोग बहुत कम टाइम में रिवाइज करेंगे। तो जिन स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम है ELECTROSTATICS करने में उनको 8 घंटे, 10 घंटे, 12 घंटे लग रहे हैं, मत लगाओ, आपको ज़रूरत नहीं है। आज मैं जितने प्रॉब्लम्स आपको कराऊंगा, जो भी कंसेप्ट मैं आपको सिखाऊंगा ELECTROSTATICS पूरा उतनी सी कम देर में आपका मज़ेदार रिवाइज हो जाएगा, ठीक है ना। देखो ELECTROSTATICS का खेल ये है कि कंसेप्ट और उसका एप्लीकेशन, ये जिन बच्चों को ELECTROSTATICS के अंदर आता है, प्रॉब्लम्स आते हैं लगाने, उनका ELECTROSTATICS कभी दिक्कत में ना आया है ना आएगा। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, पहले एक छोटा सा कंसेप्ट का ब्रीफ रिव्यू, ठीक है ना। खाली थ्योरी पढ़ने से ELECTROSTATICS में कभी काम नहीं चलता। फिर हम उन पे प्रॉब्लम की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना, बढ़िया तरीके से। और मेरे ख्याल से फिर आपको NEET में कोई भी प्रॉब्लम में दिक्कत नहीं आएगी। TEST SERIES के प्रॉब्लम आप ज़रूर लगा लेना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो कूलम्स लॉ। कूलम्स लॉ के अंदर देखो क्या-क्या चीज़ें हैं, पहले इसको डिस्कस करें। तो एक तो कूलम्स लॉ इन लिक्विड आ जाता है, फिर वो कॉन्टैक्ट वाले प्रॉब्लम आ जाते हैं, फिर कूलम्स लॉ के अंदर आपके थ्रेड चार्ज सिस्टम के प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, सुपरपोजिशन के प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो ये मतलब आप जितना भी मेरे मुंह से सुनोगे सब में प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है ना। मतलब कूलम्स लॉ के अंदर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आते हैं और पूरे ELECTROSTATICS में भी इसलिए प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आते हैं और स्टूडेंट को भी इसलिए प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम रहती है, जो कि हम दूर करेंगे। चलो देखो, तो सबसे पहले एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। तो जब कूलम्स लॉ या ऐसा बोला जाए दो चार्ज के बीच की फोर्स हम देखते हैं वैक्यूम के अंदर, तो formula one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अगर इन्हीं को मीडियम में डाल दिया जाए तो हम एप्सिलॉन नॉट की जगह के एप्सिलॉन नॉट यूज़ करते हैं, और अगर मल्टीपल मीडियम है तो मैंने आपको तरीका सिखाया हुआ है, और वो तरीका ये है कि आप इसको आर इफेक्टिव बना लो <coughs> और इस आर इफेक्टिव का जो वैल्यू होता है वो और कुछ नहीं, ये आर इफेक्टिव होता है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ अंडर रूट के टाइम्स are. तो अब जब भी आप मीडियम के अंदर कूलम्स लॉ सॉल्व करोगे या फोर्स का फॉर्मूला लगाओगे तो बस आपको डिस्टेंस को इफेक्टिव डिस्टेंस से रिप्लेस करना है, which is root के टाइम्स are. तो जैसे हमने पूरे सिस्टम को वाटर में डाल दिया तो नया इफेक्टिव डिस्टेंस हो जाएगा रूट अंडर 81। वैसे तो 80 होता है बट 81 लेने से ये रूट थोड़ा आसानी से आ जाएगा, तो root under 81 R that means 9 R. अ, इसी तरह मान लो हमने डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट 4 का लिया तो रूट अंडर 4 आर। तो बस आपको डिस्टेंस से रिप्लेस करना है। अब फॉर्मूला क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, अब के मत लगाना, Q one Q two by R effective का स्क्वायर, यहाँ से फोर्स आ जाएगी। अच्छा, दूसरी चीज़ आप देखो कूलम्स लॉ के अंदर वो नल पॉइंट वाले प्रॉब्लम बनते हैं। नल पॉइंट मतलब या न्यूट्रल पॉइंट बोल लो, जहां पर रखने पर नेट फोर्स जीरो होती है। तो अगर दो लाइक चार्ज है तो न्यूट्रल पॉइंट बीच में मिलेगा छोटे वाले के पास में, और उसका स्टैंडर्ड रिजल्ट है आप जहां से डिस्टेंस निकालोगे, जैसे मान लो मैं ये देखना चाहता हूं कि क्यू वन से कितनी दूरी पर वो न्यूट्रल पॉइंट है, तो इस डिस्टेंस का फॉर्मूला हो जाएगा under root Q one times R by under root Q one plus under root Q two, सही है। अब अगर कहानी ये है कि हम पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में चाहते हैं और हम एक क्यू की वैल्यू निकालना चाहते हैं कि भाई ये क्यू की वैल्यू कितनी हो सच that पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में हो, तो आप किसी भी चार्ज पार्टिकल को पकड़ो, उसके ऊपर फोर्स लगाओ, नेट फोर्स को जीरो कर दो, वहां से इस अननोन क्यू की वैल्यू आ जाएगी। बड़ा पेटेंटेड प्रॉब्लम है। आपने पूरे साल भर की जब तैयारी करी होगी तो आपको हर मॉड्यूल में, भले आप किसी भी कोचिंग में पढ़े हो, हर मॉड्यूल के अंदर आपके प्रॉब्लम ज़रूर मिला होगा, टीचर ने आपको ज़रूर कराया होगा। तो लास्ट मोमेंट पे मैं भी कराऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। अच्छा, एक और चीज़ जो मैंने आपको फेज़ वन में बताई थी कि अगर हम स्ट्रेट लाइन पे रखने की बजाय ट्रायंगल के कॉर्नर पर रख दें या स्क्वायर के कॉर्नर पर रख दें चार्जेस को, तो सेंटर वाले चार्ज की क्या वैल्यू होनी चाहिए। तो मान लो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, कॉर्नर पर क्यू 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 के चार्जेस रखते हैं, तो सेंटर वाले चार्ज की वैल्यू उन चार्जेस के अपोजिट, यानी अगर आप बाहर पॉजिटिव रख रहे हो तो अंदर आएगा minus Q by root three. और अगर यही चीज़ स्क्वायर है तो रिजल्ट बन जाएगा हमारा वो, ये कहानी ध्यान रखना, अगर बाहर हमारा पॉजिटिव चार्ज है तो सेंटर पर उसको बाइंड करने के लिए नेगेटिव चार्ज होना चाहिए, तो minus Q by four two root two plus one. इसको रटने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको कैलकुलेट भी कर सकते हो, बट क्योंकि क्रैश कोर्स है, रिवीजन कराना है, इसलिए मैंने एक जगह पर इसको लिख दिया, ठीक है ना। थ्रेड चार्ज सिस्टम अगर आपको याद हो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो एक ही चीज़ उसके अंदर अप्लाई होती है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं। आप ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाओ, ये एंगल थीटा ले लो, यहाँ पर नीचे एम जी लगा, ठीक है ना, इधर साइड पर हमारा कूलम फोर्स ऑफ रिपल्शन लगा, ये एंगल हमारा थीटा हो गया, ये चीज़ हमारी एफ हो गई, बस एक ही रिजल्ट से हम काम चला लेंगे और वो हो जाएगा tan theta equals to F by M G. तो ये हमारा थ्रेड चार्ज सिस्टम रहेगा। अच्छा, अब अगर इसको हम स्पेस में ले जाएं, वैक्यूम में ले जाएं, तो ये मैंने बताया था, फिर ये फैल जाएगा शाहरुख खान की तरह, ठीक है ना। और इन दोनों चार्जेस के बीच का जो एंगल होगा वो कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो वो 180 डिग्री वाला भी बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। चलते हैं आगे। अच्छा, अब थोड़ी सी चीज़ आती है फील्ड की, तो एक बार फील्ड वाला पूरा का पूरा प्रॉपरली रिवाइज कर लेते हैं। पॉइंट चार्ज की फील्ड रेडियली आउटवर्ड होती है, आर डिस्टेंस पर निकालोगे तो formula K Q by R square, सबको पता है। इसमें मैंने कुछ सीरीज़ के प्रॉब्लम रखे हैं, तो जिन बच्चों ने सीरीज़ अपनी ईयर लॉन्ग स्टडी में नहीं पढ़ी हो एक बार रिवाइज कर लो। दो तरीके की सीरीज़ हम लोग लेते हुए चलेंगे, एक लॉग वाली सीरीज़ और एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। तो ये जो आप देख रहे हो ना, ये जीपी वाली सीरीज़ है, ठीक है ना। जीपी क्या होता है, जिसमें कॉमन रेशियो बराबर होता है। टाइप जीपी का A plus A R plus A R square up to so on infinity, ठीक है ना। इसके सम का फॉर्मूला ध्यान रखो, A upon one minus R, जहाँ ए हो जाता है फर्स्ट टर्म, आर को हम बोलते हैं कॉमन रेशियो। एग्जाम्पल में one plus one by two and up to so on. तो इसका जब आप सम निकालोगे तो रेशियो मिल गया one by two, first term हो गया वन और सम की value A upon one minus R करने पर टू आ गई। इस पे आपको प्रॉब्लम मिल सकता है। अच्छा, अब हम आते हैं कुछ, अच्छा इस पे मैंने क्या किया है, फील्ड और पोटेंशियल एक साथ कर दिया ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ही ना आए। नहीं तो पहले स्टूडेंट क्या होता है, पहले फील्ड पढ़ता है, फिर बेचारा पोटेंशियल पढ़ता है, टाइम अननेसेसरी खराब हो जाता है। तो हम लोग दोनों चीज़ें एक ही जगह पर देखते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो चार्ज सर्कुलर रिंग, तो हमारे पास एक रिंग है। अच्छा, रिंग में मैं बताऊँ आपको, और ध्यान से सुनते रहना, ये नहीं कि अपनी बातें मारना शुरू कर दी। तो रिंग के अंदर जो प्रॉब्लम हमारा आ सकता है, ठीक है, वो दो तरीके का प्रॉब्लम है। पहला एसएचएम का प्रॉब्लम रखा हुआ है, दूसरा एनर्जी कंजर्वेशन का प्रॉब्लम वो भी रखा हुआ है। तो दो तरीके के प्रॉब्लम रिंग के अंदर इंपॉर्टेंट है, एक एसएचएम का और एक एनर्जी। तो जब आप इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ रहे हो ना, पूरी चीज़ दिमाग में रखो। अच्छा, और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, फील्ड लाइंस में चार्ज का मोशन, उस पर 2019 के अंदर प्रॉब्लम आया था, तो आपका 22 के अंदर भी आ सकता है, ठीक है ना। तो वो भी हम लोग यहाँ पर उसको भी डिस्कस करेंगे, बहुत आसान सेक्शन होता है, आपको दिक्कत नहीं आएगी। और क्या फील्ड के अंदर इंपॉर्टेंट है, बाकी तो स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं, जैसे वो अपना छोटा सा सर्कुलर आर्क उसकी फील्ड सेंटर पर, रॉड की फील्ड सेंटर पर, तो सारे प्रॉब्लम्स आज आपको मिलेंगे, ठीक है ना। तो फिलहाल रिंग के अंदर इंपॉर्टेंट बात यह है कि एस एच एम का प्रॉब्लम रहने वाला है या रह सकता है, या फिर आपका रिंग के अंदर एनर्जी कंजर्वेशन, दोनों ही प्रॉब्लम डिस्कस करने हैं। देखो पहले फील्ड, तो रिंग की वजह से एक्स डिस्टेंस पर जो फील्ड होती है वो एक्सेस के पैरेलल पॉजिटिव है तो बाहर की तरफ, नेगेटिव होगी तो अंदर की तरफ। फील्ड का standard formula K Q X divided by X square plus R square की पावर थ्री बाई टू। वहीं अगर आप पोटेंशियल देखोगे <clears throat> तो पोटेंशियल का फॉर्मूला हो जाएगा K Q upon X square plus R square की पावर हाफ, यानी K Q by root under X square plus R square. Ring में फील्ड मैक्सिमम होती है कहाँ पर, आर बाय रूट टू के डिस्टेंस पर, ठीक है ना, और उसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है two by three root three. अच्छा मैं ग्राफ भी आपको साथ साथ बता दूं, तो फील्ड का ग्राफ ये है, तो ये फील्ड का ग्राफ है, आर बाय रूट टू के डिस्टेंस पर फील्ड मैक्सिमम होती है, और इस मैक्सिमम फील्ड की जो वैल्यू होती है वो होती है two by three root three K Q by R square. तो ये सारे स्टैंडर्ड रिजल्ट हैं, लास्ट मोमेंट पे रिवाइज रहने चाहिए। वही रिंग में अगर आप पोटेंशियल का ग्राफ देखोगे ना, तो पोटेंशियल रिंग में सेंटर पर मैक्सिमम होता है और इसका ग्राफ इस तरीके का रहता है लेफ्ट और राइट पर। इस मैक्सिमम पोटेंशियल की वैल्यू, सेंटर के पोटेंशियल की वैल्यू आप इसमें एक्स को जीरो पुट कर दो तो ये मिल जाएगी के क्यू बाई are. तो यही सारी चीज़ें यहाँ पर है, ठीक है ना। मेरे ख्याल से आपको सिंपल सा रिजल्ट का समझ आ जाना चाहिए। एक दो और चीज़ें देखते हैं, जैसे वो सिलेंड्रिकल रॉड, ये जनरली गॉस थ्योरम के अंदर आता है। तो अगर मेरे पास एक रॉड है, नेक्स्ट पेज पे तो अगली चीज़ आ जाएगी, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो अगर ये मेरे पास इन्फानाइट लेंथ की रॉड है, ठीक है ना, तो इस इन्फानाइट लेंथ की रॉड की वजह से अगर आप फील्ड चेक करो तो वो इस तरीके से होती है सिलेंड्रिकल रेडियल, और ये आप NCERT में भी पढ़ते हो, हर जगह पर आपको मिलेगा। और इस फील्ड का जो स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है, ठीक है, तो आर डिस्टेंस पर जो स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है वो होता है टू के लैम्डा बाई are. तो ये फील्ड होती है और डायरेक्शन इसका रेडियली आउटवर्ड। पोटेंशियल निकालने के लिए इंटीग्रेशन करना पड़ता है, ठीक है ना। एक बार फिर भी बता देता हूँ, पर नीट में आने का चांस बहुत कम है। तो मान लो अगर आपको दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, ये पहला पॉइंट है आर आई और ये दूसरा पॉइंट है आर एफ, तो इस पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू होती है V B minus V A equals to two K lambda log R I by R F. तो ये वैल्यू होती है हमारी पोटेंशियल डिफरेंस की, ठीक है ना। इसमें अगर आप चेक करोगे तो आगे जाने पर वही हमारा सेम रिजल्ट फील्ड के डायरेक्शन में चलने पर पोटेंशियल की वैल्यू कम होती चली जाती है, तो फाइनल पोटेंशियल कम मिलेगा, इनिशियल ज़्यादा मिलेगा। इस रिजल्ट को एवेलुएट करोगे तो ये ऑटोमेटिकली निगेटिव आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा रिंग की वजह से, सॉरी रॉड की वजह से पोटेंशियल का और फील्ड का जनरल रिलेशन होता है। एक बात और बताऊँ, रॉड की वजह से पोटेंशियल नहीं डिफाइंड होता, पोटेंशियल डिफरेंस डिफाइंड होता है, क्योंकि अगर आप r equal to infinity r equal to zero put करोगे तो लॉग फंक्शन डिफाइन नहीं होगा। तो रॉड में हम रेफरेंस इन्फिनिटी पर नहीं लेते, ठीक है ना, तो इसलिए जनरली कम रहता है। बट इसका जो कंसेप्ट था वो एम्स में रहता था या आईआईटी के अंदर आ जाता था, बट ठीक है, आपको रिवाइज होना ज़रूरी है। चलते हैं आगे।
हम्म, अब हमारे पास आता है छोटा सा कंसेप्ट, एक बार फटाफट से गॉस थ्योरम का रिवाइज कर लेते हैं। देखो गॉस थ्योरम के अंदर क्या क्या चीज़ें आपकी इंपॉर्टेंट, अभी फील्ड गया नहीं है, मैंने अभी सिर्फ आपको रिंग और रॉड बताई है, hollow sphere, solid sphere, sheet अभी सब आएगा, ठीक है ना, तो ध्यान से देखना। फिलहाल एक छोटा सा इंट्रोडक्शन गॉस थ्योरम का। गॉस थ्योरम लगती है क्लोज सरफेस के लिए, ठीक है ना, और ये क्या बताती है, जो टोटल फ्लक्स एनक्लोज्ड होता है that is Q by epsilon naught. ये शेप के ऊपर डिपेंड नहीं करती, चार्ज एनक्लोज के ऊपर डिपेंड करती है। मतलब कि अगर आप एक पॉइंट चार्ज ले लो, फिर आप चाहे इसके चारों तरफ स्फीयर बनाओ आर रेडियस का, चाहे स्फीयर बनाओ टू आर रेडियस का, फ्लक्स का वैल्यू सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये शेप के ऊपर डिपेंड नहीं करता। दूसरी चीज़, अगर हम गॉस थ्योरम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है ना, और उसके एप्लीकेशन से हम फील्ड निकालना चाहते हैं, देखो ये निकालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हम लोग डायरेक्टली फॉर्मूले यूज़ करने वाले हैं, शेल का हो गया या सॉलिड स्फीयर का हो गया, तो डेरिवेशन कोई आपसे नहीं पूछने आ रहा, ठीक है ना, आपके नीट एग्जाम के अंदर। बस खाली क्या होगा, वो जो, अ, हमारा क्यूब वाले प्रॉब्लम हो गए, वो सारी चीज़ें यहाँ रिवाइज करके जानी है। तो क्यूब वाले एक बार रिजल्ट रिवाइज करा देता हूँ। तो अगर हम चार्ज को बॉडी सेंटर, ये फेज वन में भी करे थे हम लोगों ने, बॉडी सेंटर पर रखते हैं तो पूरे क्यूब में contribution Q by epsilon naught, किसी एक फेज में Q by six epsilon naught. अगर हम चार्ज को फेज सेंटर पर रखते हैं तो Q by two epsilon naught, ठीक है ना। अगर हम चार्ज को एज सेंटर पर रखते हैं Q by four epsilon naught, corner पर रखते हैं तो क्यू बाय कितना, कितना कॉर्नर होते हैं, Q by eight epsilon naught. तो ये पूरा का पूरा कॉन्ट्रीब्यूशन का जो पैटर्न है वो आपको आना चाहिए। ओके, तो ये पूरा, ये अच्छा, इसके अंदर आपको याद है मैंने फेज़ वन में एक वो वेरिएबल फील्ड के अंदर क्यूब रखना सिखाया था, उसका मैंने यहाँ न्यूमेरिकल रखा है, तो मैं उसका सस्पेंस नहीं खराब करूँगा, मैं देखना चाहता हूँ आप में से कितने बच्चों को आता है, तो वो अगर मैं अभी बता दूँगा तो मज़ा ख़राब हो जाएगा, तो आगे हम लोग देखेंगे ही। अब चलते हैं हम लोग थोड़ा सा आगे, देखते हैं क्या है। हम्म, तो intensity due to a charge at Q, ये तो हम लोग वैसे भी देख चुके हैं। तो पॉइंट चार्ज की वजह से हमारा जो फील्ड का फॉर्मूला K Q by R square, potential का general formula K Q by R होता है। पोटेंशियल स्केलर क्वांटिटी, फील्ड हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती है। अच्छा, फील्ड और पोटेंशियल के बीच का रिलेशन ये तो गजब इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना, प्रॉब्लम भी अच्छा खासा आज आपको मिलने वाला है। तो फील्ड और पोटेंशियल के बीच का रिलेशन, तो D V by D R करेंगे, माइनस साइन लगाएँगे तो हमारे पास फील्ड आ जाएगी, वेक्टर फॉर्म में आप जानते हो पार्शियल डिफरेंशिएशन लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। ग्राफ से अगर आपको फील्ड निकालनी है तो पोटेंशियल वाले ग्राफ में आपको स्लोप निकालना पड़ेगा, स्लोप अगर पॉजिटिव आया तो फील्ड वहां पर नेगेटिव होगी। ये चीज़ें भी हम लोगों ने फेज वन में पढ़ी थी, बट अभी एक क्विक रिव्यू ले लिया। इस रिजल्ट पे तो भाई मान के चलो आपका प्रॉब्लम रहता ही रहता है, ठीक है ना, तो आपको किसी भी हाल में ये चीज़ छोड़ करके नहीं जानी, ये जे कैप है, ठीक है ना। तो del V by del X, del V by del Y, del V by del Z, partial differentiation must है, करेंगे ज़रूर हम। अच्छा, अब ये देख रहे हो फटाफट से हम लोग सारे फॉर्मूले, और इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर है ही यही कि आप देखोगे कि हम लोग जो भी प्रॉब्लम लगाएं, चाहे ए I triple E का उठा लें, चाहे आपका पुराना नीट का या ए I P M T का प्रॉब्लम उठा लें, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड ही होता है। बस दिक्कत क्या होती है, स्टूडेंट को क्लिक नहीं करता, पता नहीं उसका क्लिक का बटन खराब हो जाता है, ठीक है ना, और उसको समझ नहीं आता कैसे लगाना है। तो हमारा एम रहेगा कि आप हर एक प्रॉब्लम को अच्छे तरीके से सोच पाओ, समझ पाओ और लगा पाओ। अच्छा, Potential and intensity due to charge conducting sphere, आ जाओ फटाफट से रिवाइज करते हैं। तो ये हमारे पास एक कंडक्टिंग स्फीयर है, कंडक्टर में सारा चार्ज उसके आउटर सरफेस पर रहता है। तो अगर हम इसमें फील्ड डिफाइन करें, ये रेडियस आर ले लेते हैं, तो आउटसाइड में जो फील्ड होती है ये तो बिल्कुल पॉइंट चार्ज वाली, यानी inversely proportional to R square. On the surface में कांस्टेंट होती है K Q by R square. अच्छा, इन साइड में, सॉरी, ऑन द सरफेस में एक और खास बात है, जब हम बोलते हैं ऑन द सरफेस तो जस्ट उसका मतलब ऑन द सरफेस नहीं होता, जस्ट आउटसाइड द सरफेस, मतलब जरा सा सरफेस से बाहर, ताकि हम इस चार्ज को बस एनक्लोज कर पाए। इन साइड में देखोगे तो कोई चार्ज ही नहीं है, इसलिए फील्ड जीरो रहेगी। ग्राफ देखोगे तो इन साइड में फील्ड का result zero, on the surface maximum, फिर डिक्रीजिंग, ठीक है ना, E inversely proportional to R square. वहीं पोटेंशियल अगर हम चेक करें तो आउटसाइड में पोटेंशियल वही पॉइंट चार्ज वाला, यानी inversely proportional to one by R, standard formula K Q by R हो जाएगा। ऑन द सरफेस में पोटेंशियल की वैल्यू हो जाएगी K Q by capital R, और इन साइड में पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है क्योंकि फील्ड जीरो है और उतना ही रहता है जितना ऑन द सरफेस होता है, ठीक है ना, यानी के क्यू बाई आर. तो स्फीयर में, कंडक्टिंग स्फीयर में कंट्रीब्यूशन इन साइड में वही जाता है जो उसका सरफेस वाला होता है। इस पर हम लोग पोटेंशियल का भी प्रॉब्लम देखेंगे, फील्ड भी देख लेंगे। ओके, इसके बाद हमारे पास आता है non conducting sphere. Non conducting sphere में अगर आप देखोगे तो आपके पास ये नॉन कंडक्टिंग स्फीयर है जिसमें चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। टोटल चार्ज की वैल्यू हम क्यू ले लेते हैं, रेडियस इसका आर ले लेते हैं, इसमें भी तीनों चीज़ें रिवाइज करते हैं। आउटसाइड में फील्ड का पैटर्न वही same, inversely proportional to R square. On the surface में field maximum K Q by R square, और इन साइड में फील्ड का फॉर्मूला होता है K Q X divided by R cube, यानी field directly proportional to X होती है। ग्राफ देखोगे तो स्ट्रेट लाइन और बाहर डिक्रीजिंग। ये सारी चीज़ें फटाफट से रिवाइज कर लेनी ज़रूरी है। अगर बोरिंग लग रहा है तो भाई क्या कर सकते हैं, ठीक है ना, पढ़ पढ़ना तो पड़ेगा और कोई चॉइस है नहीं, या फिर दस घंटे खुद पढ़ो बैठ करके। तो सिंपल सा तरीका है, मैं बता रहा हूँ आपका, पंद्रह बीस मिनट के अंदर फॉर्मूले रिवाइज हो जाएंगे। तो ये फील्ड का ग्राफ हो गया। पोटेंशियल देखोगे तो आउटसाइड में potential inversely proportional to R, on the surface में पोटेंशियल होता है हमारा K Q by R, maximum नहीं होता, ठीक है ना। और इन साइड में पोटेंशियल का भयानक formula K Q upon two R cube, three R square minus X square. Graph parabolic रहता है, सेंटर पर मैक्सिमम होता है और उसका फॉर्मूला होता है three by two K Q by R, या three by two times potential of the surface. In side में ग्राफ पैराबोलिक, उसके बाद ग्राफ हाइपरबोलिक हो जाता है। तो ये पोटेंशियल का हमारा सॉलिड स्फीयर के लिए ग्राफ होता है, वी वर्सेस एक्स, सेंटर पर मैक्सिमम होता है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, फिर हमारे पास वो छोटे-छोटे रिजल्ट आ जाते हैं जिसमें कंडक्टिंग और नॉन कंडक्टिंग शीट। तो कंडक्टिंग शीट के लिए जो फील्ड का फॉर्मूला हो गया वो हो गया हमारा sigma by epsilon naught, non conducting का हो गया sigma by two epsilon naught. इनमें पोटेंशियल निकालने के लिए हम लोग ये वाला रिजल्ट यूज करते हैं, delta V equals to minus E dot delta R. पर ये तभी यूज करते हैं जब फील्ड कांस्टेंट हो, ठीक है ना, और ऑब्वियसली यहाँ फील्ड कांस्टेंट ही है। अच्छा, ये रिजल्ट में माइनस साइन का मतलब कि फील्ड के डायरेक्शन में चलने पर पोटेंशियल क्या होगा, डिक्रीज करेगा, अपोजिट डायरेक्शन में चलने पर पोटेंशियल इंक्रीज करेगा, ठीक।
एनर्जी कंजर्वेशन भी पूरी तरीके से लगाना आना चाहिए, मैं अभी सिखा दूंगा आपको कैसे लगता है। तो ये रिजल्ट पर भी हमें सवाल मिलना चाहिए और हम लोग इसको आज अटैम्प्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब आप देखो एनर्जी कंजर्वेशन कैसे लगाना है। पहले तो अगर आपको ब्रह्मास्त्र चलाना है, वर्क डन निकालना है, तो वर्क डन निकालने का एक ही तरीका है, क्यू डेल्टा वी। ये सिंपल सा हमारा तरीका हो गया। तो हमें हर चीज़ का अगर पोटेंशियल आता है तो हमें ये एक्सटर्नल फोर्स का वर्क डन निकालना बड़े आराम से आ जाएगा। अगर आप फील्ड का वर्क डन निकालना चाहते हो तो ये फील्ड का वर्क डन एक्सटर्नल के वर्क डन का अपोजिट होता है, यानी माइनस क्यू डेल्टा वी, ठीक। एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी लिखनी है तो वो लिखने का तरीका होता है क्यू वी। इसलिए जब हम एनर्जी कंजर्वेशन लगाते हैं तो K I plus U I, K F plus U F, तो इसमें खास तौर पे इसे लगाने से पहले हम उन जगह इनिशियल और फाइनल पॉइंट के पोटेंशियल जरूर लिख लेते हैं ताकि हमें एनर्जी कंजर्वेशन लगाने में दिक्कत ना आए, ठीक है ना। अच्छा, फिर अगर आप सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी निकालना चाहते हो तो आपको पेयर बनाने पड़ेंगे। जैसे तीन चार्ज के अंदर हमारे तीन पेयर बनेंगे, चार चार्ज के अंदर छह पेयर बनेंगे, वो जनरल तरीका है। एक एक पेयर लेते जाओ, पोटेंशियल एनर्जी लिखते जाओ। तो इसकी इसकी पोटेंशियल एनर्जी के Q one Q two divided by R one, इसकी पोटेंशियल एनर्जी के Q two Q three divided by R two and up to so on. तो अगर हमारे पास सिस्टम ऑफ चार्जेस है तो हमें नंबर ऑफ पेयर बनाने पड़ेंगे। नंबर ऑफ पेयर का मैंने आपको फॉर्मूला भी बताया था, पता भी होगा आपको। तो अगर एन चार्जेस हैं तो नंबर ऑफ पेयर बनते हैं N N minus one divided by two. इस पे भी आपका प्रॉब्लम मिलेगा। अच्छा, अब चलते हैं हम लोग डायपोल के सेक्शन पर। डायपोल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें जनरली वर्क और एनर्जी से रिलेटेड प्रॉब्लम ही, अ, आपके सिलेबस के अंदर ज़्यादातर रहता है, तो हम लोग वो भी नहीं छोड़ेंगे, उसका भी प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे। पहले डायपोल की फील्ड, तो डायपोल की फील्ड का जो जनरल फॉर्मूला होता है किसी भी डिस्टेंस, देखो ये रहा short dipole, obviously short dipole ही हम लोग लेते हुए चल रहे हैं थीटा एंगल पर, इसकी एक्सिस से थीटा एंगल पर। ये जो पी पॉइंट है आर डिस्टेंस पर, यहाँ फील्ड का formula standard formula K Q by R cube under root one plus three cos square theta. तो ये रहा इसका स्टैंडर्ड फॉर्मूला। अगर यही फील्ड आप एक्सियल लाइन पे निकालोगे, बताओ क्या था एक्सियल लाइन पे फॉर्मूला, तो टू के पी बाय आर क्यूब, और ये फील्ड डायपोल के डायरेक्शन में होती है। इक्वेटोरियल लाइन पे अगर आप देखोगे तो इक्वेटोरियल लाइन की फील्ड जो होती है एक्सियल लाइन की अपोजिट होती है, माइनस रिजल्ट होता है के पी बाय आर क्यूब। तो हम ये भी कह सकते हैं कि ई एक्सियल का मैग्नीट्यूड ई इक्वेटोरियल का डबल है। और जनरल जगह पे मैंने आपको बता दिया, ये एंगल, इस एंगल की वैल्यू होती है tan alpha equals to half of tan theta. Formula तो सारे दिए हुए हैं बट ये रिवाइज होने चाहिए। अब अगर इस पे प्रॉब्लम रहता है तो कैसा रहना चाहिए, ठीक है ना। तो इसके अंदर एक ज़बरदस्त प्रॉब्लम मैंने रखा हुआ है एनर्जी ऑफ इंटरेक्शन का, आपको मजे आ जाएंगे वो प्रॉब्लम सीखकर। नहीं आईआईटी लेवल का नहीं, आपके लेवल का ही है, क्योंकि एनर्जी ऑफ इंटरेक्शन आपके निकालने, आपके सिलेबस के अंदर मैंने बताया ना एनर्जी वर्क वाले प्रॉब्लम खूब रहते हैं, तो हम लोग कुछ छोड़ने नहीं वाले, और डायपोल के ऊपर स्पेशली हम लोग अच्छी खासी रिसर्च कर लेंगे। वर्क डन अगर आपको निकालना है डायपोल का तो वो सिंपल हो जाता है PE cos theta one minus cos theta two.
ठीक है ना। मैक्सिमम वर्क डन, ये भी मैंने आपको बताया हुआ था कि यहाँ पे भी काम में आएगा, ये मैग्नेटिज्म में भी आपके काम में आएगा। तो मैक्सिमम वर्क डन की वैल्यू होती है टू पी। टॉर्क देखोगे तो टॉर्क का फॉर्मूला पी क्रॉस ई होता है, एक्सपैंड करें तो P E sine theta. Maximum torque देखोगे तो वो हो जाएगी पी ई। तो डब्ल्यू और टाउ के बीच का रिलेशन आ गया, तो maximum work done equals to twice of maximum torque. Potential energy का जनरल फॉर्मूला देखोगे तो वो होगा minus P E cos theta. तो ये कुल मिलाकर के हमारे डायपोल के रिजल्ट्स हैं जिन पे हम लोग प्रॉब्लम प्रैक्टिस करेंगे। तो ये टोटल सेक्शन था आपका ELECTROSTATICS का, जो फॉर्मूला बेस्ड सेक्शन हम लोग जिसको बोलते हैं, जिसमें से प्रॉब्लम जरूर आता है। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं हम लोग प्रॉब्लम का सेक्शन। तो पहले आपके लिए मैंने रखे हुए हैं दो छोटे-छोटे वार्म अप कर लेते हैं, ठीक है ना, और फिर एकदम ताबड़तोड़ स्टार्ट करेंगे प्रॉब्लम। तो थर्टी थर्टी सेकेंड, तो पहले प्रॉब्लम के लिए थर्टी सेकेंड का टाइम है। तो मेरे ख्याल से तो आ ही गया होगा, ठीक है ना, और इसमें आप ज़्यादा टाइम ले भी नहीं सकते। तो I think मैं रोक रहा हूँ इसे थर्टी सेकंड से पहले ही। ये बोल रहा है एक हज़ार इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर किए गए, देखने सुनने में छोटा है पर कई स्टूडेंट से इसमें भी गलती हो जाती है। तो हमने क्या किया, वन थाउजेंड इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ ट्रांसफर किए, ठीक है। अब ये कहता है डिफरेंस इन मास बता दो स्फीयर का। तो यार इलेक्ट्रॉन जाने से क्या होगा, मास पे फर्क तो पड़ेगा ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास तो होता ही है। तो जितने इलेक्ट्रॉन जाएँगे उतने इलेक्ट्रॉन का मास हम एक एक में से सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो मान लो इसका मास एम था, तो इसका मास रह गया M minus thousand M E, और इसका मास हो गया M plus thousand M E. तो डिफरेंस इन मास अगर हम निकालें तो ये माइनस ये करें, नहीं कटेगा नहीं, एड अप हो जाएगा। तो two thousand M E is the value of difference in mass, ये हमारे पास आ जाएगा। अब आप चेक कर लो, इसका ऑप्शन हमारा बी करेक्ट, बट सिंपल था पर ठीक है, वार्म अप के लिए ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम अटैम्प्ट करो, ये भी वार्म अप के लिए थर्टी सेकंड का टाइम है सिर्फ। तो मैं इसको भी रोक रहा हूँ। देखो ये भी बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और बहुत से बच्चों से ही इस प्रॉब्लम के अंदर भी गलती हो जाती है। प्रॉब्लम ये कह रहा है अ पॉइंट चार्ज क्यू वन, तो ये हमारे पास एक पॉइंट चार्ज है Q one. This Q one exerts force F on Q two, तो एफ की वैल्यू होगी K Q one Q two by में आर स्क्वायर। ओके, अब ये कहता है one other charge Q three is placed quite near to charge Q two, तो हम इसके पास में एक और बहुत पास में क्यू थ्री का चार्ज रख देते हैं, ठीक है, रख दिया।
Then the force that Q1 exert on Q2 will be, तो Q1 Q2 पर कितनी फोर्स एक्सर्ट करेगा? तो भाई आप Q2 के पास में Q3 रख दो, Q4 रख दो, Q5 रख दो, जो मर्जी रख दो, ठीक है ना। Q1 की फोर्स में कोई चेंज नहीं आएगा, वो वही रहेगी कि Q1 Q2 divided by R square. हाँ, नेट फोर्स में जरूर चेंज आता, वो डिपेंड करता हमने इसको कितना पास में रखा, किस एंगल पर फोर्स एक्सर्ट कर रही है, तो फिर हमें रिजल्टेंट देखना पड़ता। तो कंसेप्चुअल ये है कि एक चार्ज की वजह से जो फोर्स रखती है, बाकी सराउंडिंग में कितने भी चार्जेस रख दो वो अनअफेक्टेड रहती है, ठीक है ना। तो ऑप्शन इसका हमारा जाएगा ए। चलते हैं आगे। हम्म, ये आपके पास एक छोटा सा न्यूमेरिकल है, आपको इसमें 45 सेकंड से 1 मिनट तक का मैंने टाइम दिया और डायग्राम बना करके करना, बिना डायग्राम के मत करना वरना गड़बड़ हो जाएगी। तो मैं इसको अब रोक रहा हूँ। अच्छा, एक और बड़ी अच्छी बात वो ये है कि स्टूडेंट्स को ना इलेक्ट्रोस्टैटिक में कैलकुलेशन में टाइम पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक ये क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि बोर्ड चल रहा है, ठीक है ना, लगे पड़े हैं सुंदर सुंदर डायग्राम बनाने में। यार आपको डायग्राम <laughs> सुंदर सुंदर बनाने नहीं है, आपको काम ऐसा करना है कि अपना एक मिनट के अंदर प्रॉब्लम खत्म हो जाए। इतना ज़्यादा भारी कैलकुलेटिव नहीं होता इलेक्ट्रोस्टैटिक जितना आप सोच के चल रहे हो। तो आज आप देखना एक मिनट के अंदर अंदर हम लोग तकरीबन प्रॉब्लम को ख़त्म कर लेंगे, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा, एक मिनट का अगर मैं टाइम रख रहा हूँ ना तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम आज के लेक्चर में आप देख लोगे। चलो सीखो। तो फट से पहले हमने डायग्राम बनाया, कहता है फोर इक्वल चार्जेस, मैं तो अभी क्यू रख दे रहा हूँ, ठीक है ना। ये चार इक्वल चार्जेस क्यू के, क्यू की वैल्यू बाद में निपट लेंगे। Are kept at x equal to zero, two metre, four metre and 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 four metre नहीं, ये सेंटीमीटर में चल रहे हैं, ठीक है, एट सेंटीमीटर। करना क्या है, the force exerted by charge in newton at x equals to two centimetre, इस पे फोर्स निकालनी है। तो देखो जरा, इधर का डिस्टेंस और इधर का डिस्टेंस बराबर है, ये भी टू सेंटीमीटर, ये भी टू सेंटीमीटर, तो इन दोनों की फोर्स वन की थ्री की आपस में होगी इक्वल और अपोजिट, कैंसिल आउट हो गई, ठीक है ना। तो मुसीबत कटी। तो फोर्स बची किसकी, सिर्फ फोर की। तो फोर वाला इसको रिपेल करेगा, इधर फोर्स लगाएगा, तो आपको कैलकुलेट सिर्फ एक ही तो करना है, तो इसमें कौन सा भारी काम है। तो के क्यू स्क्वायर बाय डिस्टेंस का स्क्वायर, के की वैल्यू होगी नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। अब क्यू की ज़रूरत है, क्यू की वैल्यू कितनी है, टू माइक्रोकूलम, तो फोर इंटू टेन की पावर, अच्छा माइक्रोकूलम का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व आ गया। नीचे डिस्टेंस, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी eight minus two six, square thirty six.
सेंटीमीटर को कन्वर्ट करोगे तो टेन की पावर माइनस फोर। तो देखो कैलकुलेशन टफ नहीं है, प्रैक्टिस की बात है, जितनी प्रैक्टिस अच्छी। अब आप ये सोचो आपने कूलम्स लॉ की डेफिनेशन पढ़ ली, प्रॉब्लम एक नहीं लगाया तो एग्जाम में कहाँ से लगेगा, वहाँ तो आप अटक ही जाओगे, फिर तो ये छोटे प्रॉब्लम करने में भी आपको पाँच पाँच मिनट लग जाना है। तो फोर नाइन जा, नाइन इधर से निकल लिया और आंसर आ गया टेन न्यूटन। तो चेक करो इसका ऑप्शन हमारा सी करेक्ट। बहुत आराम से हो सकता था ना, ऐसा नहीं है कि मैंने आपको कम टाइम दे दिया खुद ज़्यादा टाइम ले लिया, इतने ही टाइम में हम लोग कर सकते हैं। चलते हैं आगे। हम्म, ये आपका आ गया सीरीज का प्रॉब्लम, 45 सेकंड से 1 मिनट। डायग्राम हर इलेक्ट्रोस्टैटिक के प्रॉब्लम में बनाना, सुंदर नहीं पर ऐसा जरूर बनाना कि काम चल जाए। तो मैं इसको रोक रहा हूं, देखो ये बोल रहा है infinite charges are placed on X axis. तो हमारा अब ये इन्फानाइट बोला तो ये नहीं कि लगे पड़े हुए इन्फिनिटी तक ले गए चार्जेस को, नहीं, इतने में हमारा काम चल जाएगा। At x equals to one, one क्या मीटर, तो ये पिछली बार मेरे से भी गलती हो जाती, मीटर इस सेंटीमीटर चेक करते रहना। ये 4 मीटर, ये हो गया 8 मीटर। अच्छा कितने चार्जेस रखे इसने, अ, 1 माइक्रोकूलम, तो 1 माइक्रोकूलम इधर, 1 माइक्रोकूलम इधर और 1 माइक्रोकूलम हर एक जगह पर। करना क्या है, x इक्वल्स टू 0 पर पोटेंशियल कैलकुलेट करना है। कैसी क्वांटिटी होती है, स्केलर, तो इसकी वजह से पोटेंशियल हो गया K Q by one, K Q by two, K Q by four and up to so on. सब में से के क्यू कॉमन निकाला, अंदर बचा one by one, one by two plus one by four plus one by eight and up to so on. इतना मतलब झिझकना नहीं चाहिए आपको के क्यू कॉमन दिख रहा है, नहीं हम तो पहले पूरी इक्वेशन लिखेंगे फिर हम कॉमन लेंगे ना भाई, ऐसी ज़रूरत नहीं है, कॉमन ले लो एक ही बार में। अब देखो के हो गया नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, क्यू का वैल्यू हमारे पास आ गया 1 माइक्रोकूलम था ना, हम्म, टेन की पावर माइनस सिक्स, ओके। अब ये हो गया one plus one by two plus one by two square, क्या बन गई, जीपी बन गई। सम का formula A upon one minus R, A की वैल्यू हो गई वन, वन माइनस आर की वैल्यू हो गई वन बाई टू, तो टू ऊपर आ गया, ठीक है ना। तो रिजल्ट आ गया एटीन इंटू टेन की पावर थ्री, तो एटीन इंटू टेन की पावर थ्री। और मैं देखूँ किस टर्म में 4 पावर जा रही है, तो वन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर फोर, और ये क्या हो गया, यूनिट इसका वोल्ट आ गया। This is the value of potential at x equal to zero, option first correct, है ना। आराम से कर सकते हो, तो डरते क्यों, आपको डरना नहीं है, कॉन्फिडेंस के साथ प्रैक्टिस करो, ठीक है ना। और जितनी अच्छी प्रैक्टिस करेंगे उतना हमारा तैयारी सॉलिड रहेगा, एग्जाम में डर नहीं लगेगा। चलते हैं आगे।
हम्म, अब हमारा जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है ये तो आपका स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, फटाफट से 45 सेकंड के अंदर कंप्लीट करो। मेरे ख्याल से बहुत से बच्चों को तो इसका आंसर डायरेक्ट भी आता होगा, ठीक है ना, स्टैंडर्ड प्रॉब्लम ही उठाया है मैंने, तो मैं इसको नहीं ज़्यादा देर नहीं दे रहा, रोक रहा हूँ। तो charge Q is placed in the middle of a line joining two equal and like point charges capital Q. तो ये कैपिटल क्यू के दो लाइक चार्जेस हैं, इनके बिल्कुल मिडल में हमने क्यू रख दिया। ये आर ले लो, चाहिए तो आर बाई टू भी ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी कहता है the system will be in equilibrium for what value of Q. अब मैंने अभी जस्ट सिखाया था थ्योरी पार्ट में, सिस्टम में किसी भी चार्ज क्यू को पकड़ो, उसके ऊपर की नेट फोर्स को जीरो कर दो। तो इसने इसका नाम वन कर देते हैं, इसका नाम टू कर देते हैं। वन ने इस पर रिपल्शन की फोर्स लगाई, फॉर्मूला हो गया K Q square, distance two R का होल स्क्वायर यानी फोर आर स्क्वायर। टू ने इस पर रिपल्शन की फोर्स लगाई, वैल्यू हो गया के क्यू क्यू, ठीक है ना, by R square. Net force zero होनी चाहिए तभी सिस्टम इक्विलिब्रियम में रहेगा। तो दोनों का सम किया तो K Q Q by R square plus K Q square by four R square equals to zero. यहाँ से स्मॉल क्यू का वैल्यू आ गया माइनस क्यू बाय फोर। बिल्कुल इसी तरीके से सटासट प्रॉब्लम एग्जाम में खत्म हो जाते हैं। चलते हैं आगे। हम्म, ये भी देखो इस जैसा प्रॉब्लम भी आपके में आ चुका है, ठीक है ना, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा मिलता जुलता, एग्जैक्ट वही नहीं, थोड़ा मिलता जुलता प्रॉब्लम रखा है, 45 सेकंड में करो। तो आई थिंक आ गया होगा आपका, इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए इसके अंदर, तो मैं इसको रोक रहा हूँ। देखो two equal and opposite charges, तो ये क्यू, ये माइनस क्यू, आर डिस्टेंस पर ले लेते हैं, and force between them is F. F का वैल्यू हो गया K Q square by R square. अब क्या किया गया, ये बोले 20% चार्ज, 20% का मतलब कितना हो गया, ट्वेंटी बाय हंड्रेड मतलब वन बाय फाइव। तो वन बाय फाइव चार्ज एक से दूसरे पे ट्रांसफर किया, किससे किस पे वो नहीं बताया, आप इससे इस पे कर लो, इससे इस पे कर लो, बात एक ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। तो एग्जाम में ये भी कंफ्यूजन हो जाता है कि यहाँ से वहाँ करें या यहाँ से यहाँ लाएँ, तो कहीं से कहीं कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप चाहिए तो चेक करके देख लेना। तो क्यू बाय फाइव का चार्ज मैंने इधर ट्रांसफर किया, तो अब क्या बचा, तो इधर बचा Q minus Q by five which is four Q by five.
और इस पे आ गया ये क्यू बाय फाइव इसमें ऐड हो गया, तो this thing becomes minus four Q by five, ठीक है ना। तो इधर आ गया हमारे पास minus four Q by five, separation अभी भी आर है, तो नई फोर्स हो गई, दोनों का ले लेते हैं फॉर्मूला लगा लेते हैं, K Q square by R square, Q square बन जाएगा sixteen by twenty five K Q square by R square, that means ये आ गया sixteen by twenty five of F. तो रिजल्ट हमारा सिंपल सा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलते हैं आगे। हाँ, ये आपका थ्रेड चार्ज सिस्टम का प्रॉब्लम है, आपको इसमें 45 सेकंड से एक मिनट तक का टाइम लगेगा, करो अटेम्प्ट। तो मैं इसको अब यहाँ रोक रहा हूँ। देखो आप, पहले डायग्राम जरूरी है तो डायग्राम बना लेते हैं। तो कहता है दो पॉइंट चार्जेस हैं और इन चार्जेस की वैल्यू हमें दे रखी है टेन की पावर माइनस सेवन कूलम, ये रहा, और इनका मास हमें दे रखा है टेन मिलीग्राम, ठीक है, और इनके बीच का सेपरेशन हमें दे रखा है थ्री सेंटीमीटर। ये इक्विलिब्रियम में है, तो बताओ ये वर्टिकल से कितना एंगल बनाएँगे, तो ये एंगल थीटा ले लेते हैं। फोर्सेस में एफ इधर लग गया, नीचे एम जी लग गया, जैसा मैंने अभी थ्योरी में बताया था आपको। तो टेन थीटा की वैल्यू हमारे पास हो गई सीधे सीधे F by M G. F को हमने पुट करा K Q square by R square times M G. देखो इतने तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, थीटा हमें निकालना है, पड़ा रहने दो। के की वैल्यू नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, क्यू स्क्वायर हो गया टेन की पावर माइनस सेवन का होल स्क्वायर, टेन की पावर माइनस फोर्टीन, डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस कितना था थ्री सेंटीमीटर, स्क्वायर हो गया नाइन इंटू टेन की पावर माइनस फोर, मास कितना दे रखा है टेन मिलीग्राम, तो हम टेन मिलीग्राम है, सॉरी टेन ग्राम है, तो टेन ग्राम इसका मास दे रखा है, अभी गड़बड़ हो जाती है, तो टेन ग्राम इसका मास दे रखा है, तो ये बना टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तो टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री और साथ में एक टेन और आ गया। अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो फाइनली टेन थीटा का वैल्यू हमारे पास बचा नाइन नाइन तो उड़ गया, ठीक है ना, ये हो गया हमारे पास टेन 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 की पावर माइनस वन, ये बेसिकली बचा टेन की पावर हमारे पास हंड्रेड माइनस वन, टेन की पावर माइनस फाइव, नौ और पाँच चौदह, ये आ गया सब कुछ कट पिट करके वन, तो थीटा की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर्टी फाइव डिग्री, सही है। तो वर्टिकल से ये बना रहा है 45 डिग्री का एंगल, आपस में थ्रेड कितना बना रहे हैं तो वो टोटल हो जाएगा 90 डिग्री का एंगल। तो simple problem, fourth option correct. Next problem पर आते हैं। अब देखो अब इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रॉब्लम आपके स्टार्ट हो गए। मैंने पहला प्रॉब्लम आपका वेक्टर फॉर्म का रखा है, ठीक है ना, करो अटैम्प्ट। 45 सेकंड तक का टाइम मिलना चाहिए इसमें।
तो मैं इसको रोक रहा हूँ, देखो तो इतने प्रॉब्लम तो देखो अभी तक हम लोगों का कूलम्स लॉ तो हम लोग देख चुके हैं। समरी यही है कि अगर कोशिश की जाए, ठीक है ना, तो ऐसा नहीं है कि एक मिनट के अंदर प्रॉब्लम करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है और बहुत आराम से हम कर सकते हैं। अब इसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिल रहा होगा, ठीक है ना, कि अगर आप गिवन टाइम लिमिट में प्रैक्टिस करो, कॉन्फिडेंस ज़बरदस्त हो जाएगा, कैलकुलेशन की स्पीड तेज़ हो जाएगी और 45 के 45 प्रॉब्लम आप एग्जाम में टच कर सकते हो, जो कि बहुत ज़रूरी है क्योंकि स्टूडेंट इतने प्रॉब्लम टच ही नहीं कर पाता तो बेचारा नंबर कहाँ से लाएगा। तो ये ज़रूरी चीज़ है, ठीक है ना। तो मेहनत करो जम करके और मेरे ख्याल से आप ज़रूर अच्छा, अच्छे से अच्छा नंबर स्कोर कर पाओगे अपने नीट एग्जाम में। ये बोल रहा है 50 माइक्रोकूलम का एक पॉइंट चार्ज है, तो ये रहा 50 माइक्रोकूलम का पॉइंट चार्ज, is kept at the position vector, इसका position vector R naught vector हमें दे रखा है two I plus three J, ठीक है। हमें इसकी वजह से फील्ड निकालनी है और फील्ड का पोजीशन वैक्टर हमें दे रखा है eight I minus five J. अब जरा गौर करो, देखो बेवकूफ़ बनने की सवाल में ज़रूरत नहीं है। वेक्टर फॉर्म का मतलब ये नहीं कि बुक वाले तरीके से जुट गए वेक्टर फॉर्म लगाना शुरू कर दिया, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। हमें सिर्फ फील्ड का मैग्नीट्यूड निकाल के देना है, तो हम क्यों पंगे लें कि हम आर कैप भी निकालेंगे, हम ये भी करेंगे, हम वो भी करेंगे। नहीं, आप डायग्राम ही डायग्राम में प्रॉब्लम उड़ा सकते हो। आपको सिर्फ इनके बीच का गैप ही तो निकालना है। तो पहले आप ये डेल्टा आर लिखो और फिर इसका मैग्नीट्यूड ले लो। डेल्टा आर हो गया eight minus two six I cap minus five minus three eight J cap. लो भाई मैग्नीट्यूड इसका तैयार हो गया, टेन आ गया, सही है। तो हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड से मतलब था, दैट्स इट। अब काम खत्म। तो फील्ड निकालनी है, अब तो पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला के Q by R square, nine into ten की पावर नाइन, क्यू का वैल्यू, क्यू का वैल्यू कितना है फिफ्टी, टेन की power minus six by R square, तो टेन का स्क्वायर जो कि हंड्रेड हो गया, ठीक है ना। और अब यहाँ पर ये चीज़ें कैंसिल आउट हो गई, मेरे ख्याल से एक डेसिमल तो यहाँ चला गया। फोर्टी फाइव, फोर पॉइंट फाइव मैं लिख लेता हूँ उसको क्योंकि मैंने एक डेसिमल उड़ा दिया था, इंटू टेन की पावर थ्री, तो फोर्टी फाइव हंड्रेड वोल्ट पर मीटर या newton per coulomb is the value of field, option D correct. तो हमें यूनिट वेक्टर की ज़रूरत तब पड़ती जब ऑप्शन के अंदर हमें वेक्टर दे रखे होते। तो हमेशा क्वेश्चन में पहले गौर करो, ये नहीं कि आपने सवाल पढ़ा और दन दनाते हुए शुरू हो गए, ये नहीं देखा कि पूछा क्या गया है और निकालना क्या है। अगर हमें वेक्टर फॉर्म चाहिए होता तब हम इधर आर कैप का इंट्रोडक्शन करते और हम सवाल को आगे अटैम्प्ट करते, बट हमें ऐसा दिया नहीं गया, सिर्फ हमें मैग्नीट्यूड पूछा गया था। तो स्मार्ट वर्क यही कहता है, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं।
हम्म, देखो इस तरीके का प्रॉब्लम आपको जरूर प्रैक्टिस करके जाना चाहिए। Motion of charge particle in electric field 45 second. अब मैं इसको सिंपल तरीका भी दे दूंगा आपको इसको करने का, बहुत आराम से आप एग्जाम में इसको 30 सेकंड के अंदर उड़ा दोगे। तो मैं इसको रोक रहा हूँ। देखो जब भी चार्ज पार्टिकल का मोशन इलेक्ट्रिक फील्ड में कर रहे हो, बस एक दो चीज़ों पर ध्यान देना है कि चार्ज पार्टिकल फील्ड के पैरेलल जा रहा है, परपेंडिकुलर जा रहा है या ऑब्लिकली जा रहा है। क्वेश्चन में लिखा है हमने रिलीज किया तो ये वहीं भागेगा जहां फील्ड का डायरेक्शन होगा, स्ट्रेट लाइन पाथ होगा। अब आपको सिर्फ और सिर्फ काइनेमेटिक्स के ऊपर डिपेंडेंट रहना है, आपको वेलोसिटी का रेशियो निकालना है। वेलोसिटी हमारी फर्स्ट इक्वेशन में भी आती है जो कि टाइम के फंक्शन में होगी, third equation v square equals to U square plus two A x में भी आती है, डिस्टेंस के फंक्शन में होगी। तो क्वेश्चन पढ़ते वक्त पहले ये देखो चार्ज पार्टिकल कैसे जाएगा, या इलेक्ट्रिक फील्ड में भी ऐसे ही करना है तो मैग्नेटिक फील्ड में भी ऐसे ही शुरू करना है। तो जिन बच्चों को स्टार्टिंग नहीं मिलती वो स्टार्टिंग यही है भाई, पहले चेक करो चार्ज पार्टिकल कहाँ की तरफ मूव करेगा। दूसरी स्टेप, वेलोसिटी निकालनी है तो चेक करो टाइम के फंक्शन में निकालनी है या पोजीशन के फंक्शन में निकालनी है। तो यहाँ बोल रहा है क्या, टाइम, तो फर्स्ट इक्वेशन लगेगी, तो इक्वेशन बन गई v equals to you. अभी तक मैंने कहीं पेन नहीं चलाया, ऐसे ही आप भी एग्जाम में कर सकते हो। U plus A T, U हो गया जीरो, v की वैल्यू हो गई ए टी। एक्सेलरेशन कौन करा रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड करा रही है। कितना एक्सेलरेशन हो गया, फोर्स बाय मास, यानी क्यू ई बाय एम। तो इक्वेशन बनी v equals to A T, A की जगह आ गया Q E by M into T. अब बस गौर करो क्या क्या चीजें सेम है। पढ़ो सवाल, particle having charge Q, particle B having charge four Q, यानी चार्ज अलग अलग है, okay, with each of them having same mass, तो भाई मास सेम है, पंगा ही नहीं, कट जाएगा। When allowed to move, uh, from rest in uniform electric field, electric field constant है, कट जाएगी। For same time, time cut जाएगा, ले दे के बचा क्या यार, चार्ज। तो V proportional to Q, इतना सा काम था। तो V1 by V2, Q1 by Q2, और आंसर आ गया वन इज टू फोर। कहाँ गया, थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। मुश्किल था क्या, नहीं था, आराम से एग्जाम में कर सकते थे। यही अगर ऐसे बोलता इक्वल डिस्टेंस के बाद रेशियो बताओ, तो हम क्या लगाते, थर्ड इक्वेशन लगाते, under root two A x हो जाता, ए की जगह क्यू ई बाई एम डालते, बाकी सब चीज़ें सेम होती, तो v proportional to root Q आ जाता अगर मास सेम है तो, ठीक है ना। फिर रेशियो लेके आप आंसर दे सकते थे, तब वन इज टू टू होता। मुश्किल कुछ नहीं है, अगर आपके कंसेप्ट सॉलिड है, आपको सवाल करने के तरीके आते हैं और आपके पास परफेक्शन, आपने प्रैक्टिस करी हुई है, तो लड़ाई जीत सकते हैं, ठीक है ना। और अगर कुछ नहीं किया हुआ तो भाई तैयारी करो।
अब देखो इस तरीके का प्रॉब्लम जहाँ तक मेरे को ध्यान है 19 या 20 में आया था, ठीक है ना, 2019 या नहीं 19 में आया था, 19 में आया था और हमें मिड पॉइंट पे फील्ड निकाल ली थी, तो उसी तरीके का मैंने ये सवाल रखा है, वैसा नहीं है, चेंज किया है। अटैम्प्ट करो उसको, 45 सेकंड का टाइम है। सेम ऐसा ही हम लोग मैग्नेटिक फील्ड में भी देखते हैं ना, दो करंट कैरिंग वायर्स के बीच की फोर्स, तो वैसे ही दो चार्ज रॉड के बीच की फोर्स है ये। तो मैं इसको रोक रहा हूँ, देखो बहुत आसानी से इसको उड़ा सकते हैं। कह रहा है दो इन्फानाइट रॉड है, ये रही इन्फानाइट रॉड, ठीक है, और इनके बीच का जो सेपरेशन दे रखा है वो डी दे रखा है। अब हमें पता करना है एक रॉड और लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा वन, इसकी लैम्डा टू, एक रॉड दूसरे रॉड पर कितनी फोर्स पर यूनिट लेंथ लगाएगी। तरीका, आप एक्स लेंथ का या एल लेंथ का पोर्शन ले लो। अब इसका पहले चार्ज लिखो, तो क्यू की वैल्यू हो गई डेंसिटी इंटू लेंथ, यानी लैम्डा टू इंटू एल। अब इस पर फोर्स कौन लगाएगा, इसकी फील्ड की वजह से फोर्स लगेगी। फील्ड का डायरेक्शन आउटवर्ड कर दिया, नाम इसका ई वन कर दिया, ये क्यू टू कर दिया मैंने इधर। तो अब इस पे लगने वाली फोर्स एफ टू का रिजल्ट हो गया Q two into E one, ठीक है ना। क्यू टू की जगह आ गया lambda two into L, E one infinite rod का फॉर्मूला डाला टू के लैम्डा वन बाई डी। तो फोर्स पर यूनिट लेंथ हमारे पास आ गई, एल को नीचे ले आए, टू के लैम्डा वन लैम्डा टू बाय में डी। अब आप ऑप्शन में लाओ टू के lambda one lambda two by D, तो मेरे ख्याल से ऑप्शन बी करेक्ट है, कोई मुश्किल नहीं है, आराम से। मैं तो 45 सेकंड फिर भी दे रहा हूँ, अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस सही कर ली आपने, ठीक है ना, 30 सेकंड में भी उड़ा सकते हो प्रॉब्लम, बड़ी चीज़ नहीं है इलेक्ट्रोस्टैटिक करना। चलो आगे। हम्म, ये मैंने रखा है ए I triple E का प्रॉब्लम, ताकि आपको थोड़ा सा ए I triple E लग जाए कि आराम से धज्जियाँ उड़ा सकते हैं। 45 सेकंड दिए मैंने आपको।
तो मेरे ख्याल से तो आ ही गया होगा, इतनी देर का टाइम भी नहीं लगना चाहिए। देखो क्या होता है, सर्कुलर आर्क की फील्ड बाइसेक्टर लाइन पर होती है फॉर्मूला। तो सर्कुलर आर्क की फील्ड का formula two K lambda by R sine theta by two. अब थीटा क्या हो गया, angle subtended by arc at the centre कितना है, 180 डिग्री बाय टू, साइन 90 हो गया, कट पिट गया, two K lambda by R. अब कई बच्चे क्या करते हैं इसमें जबरदस्ती पीएचडी करने की कोशिश में लगे रहते हैं कि हम तो इंटीग्रेशन करेंगे, मतलब जबरदस्ती पंगे लेने का शौक, हम इंटीग्रेशन करेंगे और एग्जाम में रिजल्ट निकालेंगे। अरे भाई आपके एग्जाम में इंटीग्रेशन से रिजल्ट निकालना नहीं आ पाता इसका, ये डायरेक्ट आ जाए इतना भी बहुत हो गया, ठीक है ना, ये इतना भी कर लिया गंगा नाली हमने, ठीक है ना, ये लेवल मैक्सिमम है आपके एग्जाम का। वो इंटीग्रेशन करके वेरिएबल चार्ज डेंसिटी ले करके वो अपना दिमाग ख़राब करते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आई I T JEE के अंदर रहता है, मेडिकल में नहीं आता, ठीक है ना। तो आप इसको अटैम्प्ट करो। तो फील्ड का वैल्यू हमारे पास आ गया टू के लैम्डा बाय are, और वेक्टर फॉर्म में देखोगे तो माइनस जे कैप हो गया। अब जो चीज़ें अवेलेबल नहीं है उनको पुट करते जाते हैं, लैम्डा नहीं पता हमें, कोई बात नहीं, चार्ज दे रखा है, रेडियस दे रखा है, तो लैम्डा हो गया चार्ज अपॉन लेंथ, यानी क्यू अपॉन पाई आर, ठीक है ना। तो पुट करते जाते हैं, टू के की जगह आ गया one by four pi epsilon naught, lambda की जगह क्यू अपॉन पाई आर, तो this becomes pi R square, ठीक है ना। अब इसको फाइनली सिंप्लीफाई कर लो, ये टू यहाँ बचा, तो Q upon two pi square epsilon naught R square, और वेक्टर था माइनस जे कैप, ठीक है। ऑप्शन मिलाओ, क्यू अपॉन माइनस ऑफ आर लगा दिया, माइनस जे कैप में देखो हमारे पास दो ऑप्शन है, तो ये होगा नहीं, ये होगा नहीं। अब नीचे डिनोमिनेटर में इसमें फोर आ रहा है और हमारे आंसर में टू आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। सिंपल था ये भी, आराम से अटैम्प्ट कर सकते हो आप इसको एग्जाम में। बल्कि अगर आपको सेमी सर्कुलर रिंग नहीं भी दे रखी, सिक्सटी डिग्री दे रखी है, तो थीटा की जगह सिक्सटी डिग्री पुट कर लो, वैसे रिजल्ट निकाल लो, ठीक है ना। हाँ नेक्स्ट, ये भी बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, आपको इसको अटैम्प्ट करना है और फोर्टी फाइव सेकंड तक का टाइम है सिर्फ।
तो मैं इसको रोकूं, इतनी देर में आ जाना चाहिए। देखो पहले इधर अलग से डायग्राम ले लेता हूँ मैं, आप उसमें ही कर सकते हो, एग्जाम में आपको अलग से डायग्राम्स की जरूरत नहीं है। यहाँ माइनस क्यू, यहाँ सॉरी यहाँ प्लस क्यू, यहाँ माइनस क्यू, यहाँ प्लस टू क्यू एंड इधर आ गया माइनस टू क्यू। सेंटर पर ये कहता है पॉजिटिव चार्ज रखा, क्यू नॉट ले लेते हैं। तो बताओ इस चार्ज पर लगने वाली फोर्स किस डायरेक्शन में होगी। फालतू के पंगे नहीं लेने कि नहीं हमें फोर्स का मैग्नीट्यूड भी निकालना, कोई नाम नहीं देगा। चार नंबर आपको सिर्फ डायरेक्शन बताने पे मिल रहे हैं तो बस उतना बता करके आओ, ठीक है ना। अब कैसे, हमेशा अपोजिट वाले चार्जेस को पहले कंसिडर कर लो, चाहे स्क्वायर हो, चाहे हेक्सागन हो, चाहे कोई भी पॉलीगन हो। तो अगर आपको सेंटर पर नेट फील्ड निकालनी है, हमेशा अपोजिट वाले चार्ज को पेयर करते हुए चलो। तो इन दोनों चार्जेस को पहले कंसिडर करते हैं। इसने इसको अट्रैक्ट किया अपनी तरफ एफ फोर्स लगा के, इसने इसको अट्रैक्ट किया टू एफ की फोर्स लगा के, समझ गए। अब इन दोनों को लेते हुए चलते हैं। इसने इसको रिपेल मारा एफ की फोर्स लगा के, इसने इसको इधर रिपेल मारा टू एफ की फोर्स लगा के। अब बचा क्या, इस टू एफ और इस एफ में से इधर बचा एफ, ठीक है ना। तो एक फोर्स एफ का इधर आ गया और एक फोर्स एफ का इधर आ गया, तो रिजल्टेंट दोनों का बिल्कुल बीच में हो गया रूट टू टाइम्स एफ। अब चेक करो, ये रूट टू एफ इस साइड के नाम इसका ए और, और बी, ये था सी, ये था डी। तो ए बी या फिर सी डी के परपेंडिकुलर है, या फिर सी बी और डी ए के पैरेलल है। तो ऑप्शन जीरो तो है, है ही नहीं, तो हटाओ इसको। Along diagonal A C, diagonal की तरफ है ही नहीं, तो ये दोनों मतलब इतने तो सीधे सीधे ही कट गए। Perpendicular to the side A B, तो ये ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। तो मेरे ख्याल से कोई भारी काम नहीं है, आराम से सवाल करे जा सकते हैं। चलते हैं आगे। हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है, इसको आप अटैम्प्ट करो। 45 सेकंड से 1 मिनट तक का टाइम, ऐसे सवाल आपके एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो ये मैंने रखा हुआ है, ठीक है ना। अटैम्प्ट करो, और अगर गलत होता है तो कंसेप्ट सीख लेना। तो इसको यहीं पे रोक रहे हैं। देखो ये खास तरीके का प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये कह रहा है, ये हमारे पास एक सर्कुलर रिंग है जिसका रेडियस आर है, चार्ज मैंने भी इस पर पॉजिटिव ले लिया, मैग्नीट्यूड चार्ज का क्यू ले लिया, रेडियस इस रिंग का आर ले लिया। अब कहानी ये चल रही है, a small part of ring of length d is removed, ठीक है ना। तो d length का एक स्मॉल पार्ट रिमूव कर देते हैं, d is much much less than r। तो जो हमने पार्ट इसके ऊपर से रिमूव किया ना, उस पार्ट की जो लेंथ है, ये जो आप देख रहे हो, ये लेंथ d, This length d is much much less than r. तो इसका मतलब ये निकला कि ये जो पोर्शन है, छोटा सा पोर्शन है, ये इस पूरी रिंग के सामने एक पॉइंट चार्ज की तरह काम करेगा। गेम समझ आया? अगर वो डी लेस देन आर नहीं लिखता तो फिर ये पॉइंट चार्ज की तरह काम नहीं करता, ठीक है ना। फिर तरीका अलग होता। अभी पॉइंट चार्ज की तरह काम कर रहा है तो तरीका अलग है। मैं दोनों सिखा दे रहा हूँ, ठीक है ना, ताकि आपके एग्जाम में कोई भी आए आप कर लो। रेडियस इसका आर है। अब हम अच्छी तरह जानते हैं पूरी रिंग के सेंटर पर नेट फील्ड जीरो होती है, ठीक है ना। तो हम रिंग को दो पार्ट में ब्रेक कर रहे हैं, one is this point charge, other is this, uh, remaining portion of charge. तो E one vector plus E two vector ring के सेंटर पर जीरो हो गया। हमें निकालना है ई वन, हमें निकालना है कि अगर हमने इतना पार्ट रिमूव कर दिया तो बाकी बचे हुए पार्ट का फील्ड कहाँ की तरफ होगा। तो यानी ई टू का फील्ड जो होगा वो ई वन के इक्वल और अपोजिट होगा। समझ गए आप मेरी बात? ये पूरा हमने टेक्निकल सवाल किया। तो ई वन की फील्ड, अब अगर ये पॉइंट चार्ज है तो फील्ड इधर की तरफ हो गई, सही है। और अगर ये पॉइंट चार्ज नहीं है तो ये थीटा एंगल वाला सेक्टर हो जाएगा और फील्ड हो जाएगी टू के lambda by r sine theta by two, समझ गए। तो फिर आप इस फील्ड का formula two K lambda by r sine theta by two डालोगे और अभी आप इस, अ, फील्ड का फॉर्मूला पॉइंट चार्ज वाला डाल दो K Q divided by R square. बस इतना सा अंतर है। तो इस सवाल को करते वक्त अगर एग्जाम में आया, ठीक है ना, आँखें खुली रखना, दिमाग ऑन रखना, चेक कर लेना डी लेस देन आर दे रखा है या नहीं दे रखा, नहीं दे रखा तो सेक्टर लेते हुए चलना है, दे रखा है तो पॉइंट चार्ज। मजेदार था ना कंसेप्ट। अब इसको हम लोग यहाँ सिंप्लीफाई कर लेते हैं। <coughs> तो ई टू वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमारे पास आ गया K, uh, this small q divided by r square. K पड़ा रहने दो, स्मॉल क्यू इतने पोर्शन का चार्ज हो गया और ये चार्ज हम अपना लीनियर चार्ज डेंसिटी के कंसेप्ट से लिखेंगे, total charge by total length into given length, ठीक है ना। Total charge Q, total length two pi r, r square into given length d, सही है। अब आप इसमें चेक कर लो, this E is inversely proportional to R cube, और अगर आप इसका डायरेक्शन चेक करोगे, ठीक है ना, तो हमें क्या पता करना है, electric field at centre of ring will now be, ठीक है ना। तो इसे निकालने के बाद जो सेंटर ऑफ रिंग पर इलेक्ट्रिक फील्ड बचेगा वो कहाँ की तरफ बचेगा, तो इसका फील्ड इधर की तरफ है, तो सेंटर ऑफ रिंग पर जो फील्ड बचेगा वो इधर की तरफ हो जाएगा। This is the direction of E two, ठीक है ना। तो ये ई टू का डायरेक्शन, अब ऑप्शन पढ़ते हैं, directed towards the gap, gap की तरफ डायरेक्टेड है, inversely proportional to R cube, तो ये तो ऑप्शन ही ठीक मिल गया हमें। Directed towards the gap inversely proportional to R square, ये गलत हो गया। Directed away from the gap, ये भी गलत हो गया। Directed away from the inversely, तो एक ही ऑप्शन हमारा करेक्ट है, that is option number A. Point समझ आ गया। तो गैप की तरफ डायरेक्टेड है और inversely proportional to R cube है। और अगर गैप का फील्ड करता पूछता तो वो away from the gap directed होता, मैग्नीट्यूड उसका सेम होता, प्रोपोर्शनलिटी उसकी सेम होती। तो सवाल समझ आ गया होगा। जो मैंने दूसरा प्रॉब्लम बताया कि अगर ये छोटा नहीं होता उसको एक बार कॉपी में ज़रूर अपने आप से कर लेना, ताकि एग्जाम के वक्त हमें दोनों प्रॉब्लम अच्छी तरह रिवाइज होते रहें, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं।
हम्म, ये आया एस एच एम का। चलो अटैम्प्ट करो आप इसको प्रॉब्लम को, अ, 45 सेकेंड। प्रूविंग नहीं करनी, जो बच्चा ये सोच रहा हम इसको प्रूव करेंगे, ठीक है ना, आप करते रह जाओगे, ठीक है, आपको दो ढाई तीन मिनट बड़े प्रेम से निकल जाएँगे, आपको वो सब नहीं करना। अगर आपको आता है तो डायरेक्ट करो, ठीक है। एंगुलर फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो धोखा मत खा देना, पता चले टाइम पीरियड निकाल के बैठ गए। तो मैं इसको रोक रहा हूँ। देखो लेक्चर्स में ये प्रॉब्लम आपने किया हुआ है, बल्कि इसकी तो ऐसी तैसी की हुई है आपने, तो थ्री डी तक के एस एच एम की सिमेट्री हम लोगों ने यहाँ से निकाली हुई थी, ठीक है ना। तो ये तो फिर भी अभी बच्चा सवाल है, सर्कुलर रिंग वाला सवाल है। ये कहता है यहाँ पर हम एक माइनस क्यू का चार्ज रखते हैं, x is much much less than R, ये बात ज़रूर होनी चाहिए। अगर ये नहीं हुआ, x अगर आर के कंपैरिजन में नेग्लिजिबल नहीं हुआ, तो फिर ये सिर्फ ऑसिलेटरी मोशन होगा। टाइम पीरियड आपसे पूछने का अधिकार उसके पास नहीं होगा, ठीक है ना, वो कॉपीराइट्स उसके पास नहीं है, वो सिर्फ तभी पूछ सकता है जब ये एस एच एम करे। तो एस एच एम का टाइम पीरियड प्रूव नहीं करते एग्जाम में ये चीज़ें, पूरे साल भर क्या किया फिर। तो two pi under root sorry M R cube by K Q Q, ठीक है ना, ये क्यू हो गया चार्ज ऑन रिंग और दूसरा हो गया पॉइंट चार्ज। तो ये हमारे पास टाइम पीरियड, बट एग्जामिनर ने पूछा है एंगुलर फ्रीक्वेंसी यानी ओमेगा, तो ओमेगा हो गया टू पाई बाई टी, ठीक, कुछ खास नहीं करना, इसको उधर उल्टा कर दो, तो under root of K capital Q small Q by M R cube. अब क्या के को एक्सपैंड करना है या ऐसा ही रखना है, तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट अलग से दिख रहा है तो ये नीचे लाना पड़ेगा। तो रूट अंडर, इसको मैं दूर कर रहा हूँ, Q Q by four pi epsilon naught M R cube. अब आप आंसर मिलाओ, तो Q Q under root four pi epsilon naught M R cube, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक है ना। चलते हैं आगे। हम्म, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है यार, बहुत अच्छा कंसेप्चुअल प्रॉब्लम है, एग्जाम के लिए एक्सपेक्टेड प्रॉब्लम। 45 सेकंड का टाइम है, करो अटेम्प्ट। मतलब field lines, potential, potential energy सब एक ही प्रॉब्लम में झोंक दिया है। इस, इस तरीके का प्रॉब्लम एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है।
तो मैं रोकूं इसको? अब बहुत से बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं, यार कौन सा ऑप्शन, पोटेंशियल एनर्जी नहीं पल्ले पड़ रही, इसका क्या ऑप्शन होगा, इंक्रीज करेगी डिक्रीज करेगी, बड़ा कंफ्यूजिंग टाइप का प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं आएगा। तो जो आप सोच के जाओगे ना नहीं आएगा वैसा ही आ जाएगा, इसलिए सीख के जाओ। तो when a negative charge is released and moved in electric field it moves towards a position of. तो चलो सीखते हैं। तो ये रही फील्ड लाइंस, कंसेप्चुअली तो सीख के जाने हैं हमारे एग्जाम के लिए, थोड़ा ना भारी भारी न्यूमेरिकल सीख के जा रहे हो। फील्ड इधर की तरफ है, आपने नेगेटिव क्यू का चार्ज इसके अंदर रिलीज कर दिया, u इक्वल टू जीरो, तो इस पर फोर्स कहाँ लगेगी, इधर लगेगी, जिधर फोर्स लगेगी वहीं भागेगा, ठीक है। तो इधर ये एक्सेलरेट करता हुआ दौड़ता हुआ भागेगा। अब कहाँ की तरफ जा रहा है, in the direction of field या opposite to the direction of field, तो opposite to the direction of field जा रहा है, और फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में जाने पर पोटेंशियल इंक्रीज करता है। तो पोटेंशियल क्या करेगा, पोटेंशियल इंक्रीज करेगा। इतना तो सब बच्चों को आ ही गया होगा, है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी। खेल किसका है, पोटेंशियल एनर्जी का। अगर जो फंसे तो वहीं फंसेंगे, ठीक है ना, या तो फंसेंगे या हंसेंगे, ठीक है। अब दोनों में से एक काम क्या होगा, अगर कंसेप्ट आ गया तो हंसेंगे, नहीं आया तो फंसेंगे। तो, तो सीखते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी, तो देखो भाई चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला वो होता है क्यू डेल्टा वी। और बहुत दिमाग लगा करके यहाँ पर देख लेना, सीख लेना, एग्जाम में गलतियां मत करना। जो चीज़ जैसी है उसका साइन वैसा पुट करेंगे। क्यू कैसा है, क्यू वो है जो चार्ज मूव कर रहा है इस फील्ड में, ठीक है ना। तो क्यू का साइन कैसा है, नेगेटिव, तो पुट करो। तो डेल्टा यू यानी change in potential energy minus Q times delta V, final potential minus initial potential. अब गौर करो, फाइनल, फाइनल ये हो गया, इनिशियल ये था, ठीक है। अब तो बता सकते हो अपने आप ही। तो since V final is greater than V initial, तो final potential greater than initial potential है, क्योंकि चार्ज पार्टिकल फील्ड के अगेंस्ट में गया। तो V F is greater than V I, therefore delta V is positive. अब डेल्टा वी तो पॉजिटिव हो गया, तो डेल्टा यू कैसा हो गया, डेल्टा यू हो गया निगेटिव। डेल्टा यू निगेटिव मतलब U final minus U initial negative आ रहा है, यानी यू फाइनल की value less than U initial आ रही है। तो चलो जवाब दो अब। तो जवाब ये रहा कि चार्ज पार्टिकल का पोटेंशियल तो बढ़ेगा, ठीक है ना, बट यानी हाई पोटेंशियल की तरफ जाएगा, बट पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करेगी। तो ऑप्शन आ गया higher electric potential and lower potential energy, यानी सी ऑप्शन करेक्ट है। था ना बिल्कुल मजेदार कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम। चलो अब आप इसको अटेम्प्ट करो, छोटा सा है और थोड़ा सा रिलैक्स कर पाओगे। 45 सेकेंड।
तो आई थिंक आ गया होगा बहुत से बच्चों का आंसर ये, तो मैं इसको रोक रहा हूँ। प्रॉब्लम ये कह रहा है an infinite non conducting sheet, तो हमारे पास एक नॉन कंडक्टिंग शीट है, ठीक है ना। तो ये रही non conducting sheet having surface charge density 10 की power minus seven coulomb per metre square. The separation between the two point two equipotential surfaces near the sheet whose potential differ by 5 volt. तो ये दो पॉइंट है, इक्विपोटेंशियल है, ठीक है ना, तो यहाँ और यहाँ का पोटेंशियल ऑब्वियसली सेम ही होगा, ठीक है ना। तो ये इक्विपोटेंशियल है, ये इक्विपोटेंशियल, आपस में पोटेंशियल सेम नहीं है, तो, तो फिर जीरो नहीं हो जाता पोटेंशियल डिफरेंस। तो इन दोनों अलग-अलग इक्विपोटेंशियल के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस अगर 5 वोल्ट है तो बताओ इनके बीच का सेपरेशन कितना होगा। अब क्योंकि फील्ड कांस्टेंट है तो डेल्टा वी का मैग्नीट्यूड हो गया ई इंटू वी। अच्छा, अब आप कहोगे सर माइनस नहीं लगाया, तो डेल्टा वी लिखते वक्त हम यूज कर रहे हैं high potential minus low potential. तो ये पोटेंशियल डिफरेंस का मैग्नीट्यूड 5 वोल्ट, ई हमें सिग्मा बाय कितना होता है, कंडक्टिंग या non conducting, non conducting sheet का फील्ड का formula sigma by 2 epsilon naught times D. अब इसको सिंप्लीफाई कर, और कंडक्टिंग होती तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट आ जाता। तो हमें डी का वैल्यू निकालना है, तो डी का वैल्यू हो गया 5 एप्सिलॉन नॉट, 5 क्यों, 10 एप्सिलॉन नॉट बाय सिग्मा, सही है, बस वैल्यू डालो। तो 10 एप्सिलॉन नॉट 8.8 इंटू 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, सिग्मा कितना है, सिग्मा है 10 की पावर माइनस सेवन, तो ये 7 और 1 8, 4 12, यानी 8.8 इंटू 10 की पावर माइनस फोर मीटर। हमें चाहिए मिलीमीटर में, तो 3 बिंदी उड़ा दो तो point eight millimetre, eight eight millimetre. तो ऑप्शन आ गया हमारा बी करेक्ट। तो हो गया ना सब कुछ। देखो जो चीज़ सोच रहे हो सारी चीज़ें रिवाइज हो गई, रॉड रिवाइज हो गई, रिंग रिवाइज हो गई, इनफाइनाइट सीरीज रिवाइज हो गई, कंडक्टिंग, अ, नॉन कंडक्टिंग शीट आपकी रिवाइज हो गई, थ्रेड चार्ज सिस्टम रिवाइज हो गया, बचा क्या, कुछ भी नहीं। और कितनी देर लगी अभी देख लो, आधा से एक घंटे, एक घंटे से भी कम टाइम ही हुआ है अभी पढ़ाते पढ़ाते, पर इतनी देर में बहुत कुछ हम रिवाइज कर चुके हैं। बस यही रिवीजन चाहिए होता है। खुद से करते तो आप लगा देते इसमें 4-5 घंटे। अटैम्प्ट करो। ये एक टिपिकल प्रॉब्लम है, ये मैंने जानबूझ के रखा है। अ, एक मिनट का टाइम लगेगा आपको इसमें।
तो मैं इसको यहाँ रोक रहा हूँ क्योंकि इतनी देर में अगर आपको आता होगा ना तो आपने कर लिया होगा। देखो ये प्रॉब्लम ओरिजिनली I I T JEE का था, बट क्योंकि आ चुका तो इसलिए मेडिकल में इस तरीके का रिपीट हो जाता है, और आपके में तो ये वैसे भी फॉर्मूला बेस्ड माना जाता है कि इस तरीके का प्रॉब्लम आना चाहिए। तो जब मैंने पिछली बार कराया था तो चार्जेस क्यू और माइनस क्यू लेकर के कराया था। इस बार मैंने चार्जेस के नाम पते बदल दिए, क्यू वन और क्यू टू ले लिए, ताकि प्रॉब्लम में थोड़ा सा चेंज तो आए। एक और ट्विस्ट है, बताता हूँ अभी थोड़ी देर में। तो हमारे पास दो रिंग है, क्यू वन और क्यू टू के चार्जेस की, रेडियस इनके आर है, centre to centre distance R है। अभी कहता है मिनिमम वर्क डन बता दो जब हम क्यू चार्ज को एक सेंटर से दूसरे सेंटर ले जाएँ। कौन से से कौन से, ये तो बोला ही नहीं, वन से टू ले जा रहे हो या टू से वन ला रहे हो। तो प्रॉब्लम में बस यही ट्विस्ट है कि वन से टू ले जाना है या टू से वन लाना है, ये नहीं पता, ठीक है ना। तो आप ले जाओ यहाँ से यहाँ। अब बहुत से बच्चे पता है क्या इसमें इस प्रॉब्लम में फंस जाते हैं बुरी तरीके से, क्योंकि अ, अगर नन ऑफ दीज होता तो, तो आपके आँसू आ जाते हैं, फिर तो आप सोचते सोचते पागल हो जाते हैं क्या करें, ठीक है ना। मैं बताता हूँ, जैसे मान लो मैं इधर से इधर ले गया, तो आप इसका नाम कुछ कर लो ए, इसका नाम कर लो बी। तरीका क्या रहेगा वर्क डन निकालने का? तो एक ही तरीका है, क्यू डेल्टा वी। क्यू जिस चार्ज को ले जा रहे हो, डेल्टा we जो पोटेंशियल डिफरेंस है फाइनल माइनस इनिशियल। तो पहले हम वी बी और वी ए लिख लेते हैं। तो वी बी, वी बी यानी इस रिंग के सेंटर पर पोटेंशियल, तो इसका कंट्रीब्यूशन और इसका कंट्रीब्यूशन दोनों का चाहिए होगा। रिंग के सेंटर पर, रिंग के लिए पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या सीखा था, K Q by under root R square plus X square. तो इसकी वजह से पोटेंशियल हुआ आर डिस्टेंस पर K Q by under root R square plus R square यानी रूट टू आर। तो K Q one by root two R, और दूसरी रिंग के सेंटर पर है वो, तो K Q two by R हो गया उसका फॉर्मूला। सिमिलरली वी ए लिखते हैं, तो इससे आर डिस्टेंस पर है, तो इसका अच्छा पहले क्यू वन ही लिख लेते हैं तो हमें सब्ट्रैक्ट करने में आसानी होगी। तो इसके लिए सेंटर वाला कंट्रीब्यूशन, तो K Q one by R, और इधर आ गया K Q two by root two R. Potential difference लिखते हैं V B minus V A, क्योंकि हम ए से बी ले जा रहे हैं तो हमारे हिसाब से फाइनल बी हो गया, इनिशियल ए हो गया, ठीक है ना। तो V B minus V A common ले लो, K Q one by R इधर से कॉमन निकला, one by root two minus one इधर बचा, और इधर आ गया K Q two by R, और अंदर बचा one minus one by root two. अब क्या करें, अब ऐसा करो आप कि यहाँ पर भी इसी जैसा पैटर्न बना लो, पर ऑप्शन में चेक कर लो रूट टू माइनस वन चाहिए तो हम इसे नेगेटिव बना लेते हैं, ठीक है ना। और इसे जैसे ही नेगेटिव बनाते बाहर माइनस साइन आ जाएगा, ये पूरी चीज़ कॉमन हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, तो डेल्टा we की वैल्यू हो गई one minus one by root two, तो पहले बाहर निकाला, के बाय आर बाहर निकाला और अंदर बचा Q one, sorry Q two minus Q one. तो ये हुआ पोटेंशियल डिफरेंस। देखो इतना करते करते टाइम तो लग गया, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने बोला ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है। डिफिकल्ट इसलिए नहीं कि कंसेप्ट नहीं आएगा, डिफिकल्ट इसलिए टाइम ले लेगा तो स्टूडेंट के ऊपर प्रेशर बन जाएगा, अरे यार मेरे को तो इतना टाइम लग रहा है, पता नहीं मैं सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ। तो भाई आप अगर कंसेप्ट सही लगा रहे हो तो सही कर रहे हो, ठीक है ना। एक आधे प्रॉब्लम में टाइम लगे तो इतनी टेंशन नहीं लेनी, हर किसी में टाइम लगे तो ज़रूर टेंशन लेनी है। तो डेल्टा वी का वैल्यू हमारे पास आ गया, ओके। अब वर्क डन हो गया क्यू डेल्टा वी, तो स्मॉल क्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो K Q Q two minus Q one by root two R times root two minus one, सही है। के को चाहिए ओपन कर लो, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट नीचे आ जाएगा। एक स्टेप यार और बढ़ाने का मेरा बिल्कुल मूड नहीं है, मैं इसमें ही इसको उड़ा दे रहा हूँ। तो ये था क्यू, तो इधर आ जाएगा हमारे पास फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अब जरा ऑप्शन में लाते हैं, तो नीचे root two four pi epsilon naught R, root two four pi epsilon naught R, इन दोनों में नहीं है, भगाओ इनको, इन दोनों में से एक आंसर है हमारा, ठीक है ना। तो डिनोमिनेटर तो दोनों में सही मिल रहा है, न्यूमरेटर में आते हैं रूट टू प्लस वन, नहीं भाई रूट टू माइनस वन वाला है, तो ये ऑप्शन भी कटा। अब पंगा है, अब पंगा ये यहाँ आ रहा है Q one minus Q two, हमारा आ रहा है Q two minus Q one. तो अब स्टूडेंट सोचता है पता नहीं यार सही करा गलत करा, ठीक है ना, अपने ऊपर शक होने लग जाता है, यार पता नहीं मैंने सही पढ़ा है नहीं पढ़ा, पता नहीं यार मैंने क्लास में उस वक्त मजाक तो नहीं कर रहा था जब सर पढ़ा रहे थे, तो भाई सही करा है, ठीक है ना, पर आंसर क्यों उल्टा आ रहा है? तो आंसर इसलिए उल्टा आ रहा है क्योंकि उसने ही नहीं बोला कि वन से टू ले जाना है या टू से वन लाना है, आप ले गए यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ लाते तो यही आंसर मिल जाता ना, जैसा ऑप्शन में दे रखा है। तो इधर से इधर लाते तो ये रिजल्ट हमें चेंज होकर के मिल जाता, Q one minus Q two आ जाता और हमारा एग्जैक्ट आंसर मैच कर जाता। तो जब तक क्वेश्चन में मेंशन नहीं है फायदा उठाओ, नुकसान में मत आओ, ठीक है ना। तो आप दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। तो अगर नन ऑफ दीज भी होता तो हम नन ऑफ दीज नहीं लगाते, हम ये वाला ऑप्शन टिक करते हैं। तो मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा कि एक आधा प्रॉब्लम तो एग्जाम में ऐसा होता है जो टाइम लेता है, दिमाग लेता है, ठीक है ना, पर आना चाहिए करना। चलते हैं आगे। ओके, अब ये आपका कंसेप्चुअल है, मज़ेदार है, ठीक है। आप देख रहे हो प्रॉब्लम का फ्लक्चुएशन देखो, आता है एकदम से दनादन थ्योरी वाला, फिर आता है एकदम से न्यूमेरिकल, फिर एक हल्का प्रॉब्लम, फिर एक अच्छा कंसेप्चुअल। बड़े मजे आ रहे हैं मेरे को पढ़ाते हुए। अब आपकी आप जानो, 45 सेकंड का टाइम दिया।
चुन चुन के कंसेप्चुअल निकाले हुए हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके के कंसेप्चुअल आपको आने चाहिए। तो अब मैं इसको रोक रहा हूँ। देखो क्या कह रहा है, two positively charge particle X. अच्छा, इसका न्यूमेरिकल हम लोग पता है कहाँ देख चुके हैं, क्लोजेस्ट अप्रोच में, मॉडर्न फिजिक्स में। तो मेरे पास ऑप्शन दो थे, न्यूमेरिकल रखूँ कंसेप्चुअल रखूँ। मैंने तो न्यूमेरिकल तो रख लिया, कंसेप्चुअल रखते हैं, मजे लेते हैं कंसेप्ट के, ठीक है ना। तो ये बोल रहे हैं two positively charge particle X and Y are initially far away from each other, तो लार्ज डिस्टेंस पे थे, इनफाइनाइट डिस्टेंस ले लेते हैं, okay. And at rest X begins to move towards Y with some initial velocity. तो इस एक्स को इधर की तरफ हमने कुछ इनिशियल वेलोसिटी we not मान लो से प्रोजेक्ट कर दिया। Total momentum and energy of the system are P and E, ठीक है ना। अब ये कह रहा है y is fixed, both P and E are conserved, y is fixed, E is conserved. हमें ये बताना है कि क्या-क्या चीज़ें कंजर्व होंगी अगर y fixed है या फ्री है। देखो अगर दोनों पार्टिकल फ्री है तो फिर ऐसे सिचुएशन में जो फोर्स लगेगी वो सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल इंटरेक्शन वाली फोर्स लगेगी। आपको सॉरी तो सेंटर ऑफ मास में था, तो वही तो मजे हैं हमारे कंसेप्ट के। तो म्यूचुअल इंटरेक्शन की फोर्स लगेगी, सिस्टम आइसोलेटेड हो जाएगा, सिस्टम का मोमेंटम कंजर्व हो जाएगा, ठीक है ना। तो मोमेंटम कंजर्व हो जाएगा। और क्योंकि कोई एक्सटर्नल एजेंट नहीं एक्ट कर रहा, उसका कोई वर्क डन नहीं है, तो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व हो जाएगी, ठीक। तो अगर वाई फ्री है, या ऐसे बोला जाए दोनों फ्री हैं, वो तो बेचारा फ्री है ही है, तो अगर वाई भी घर से खाली है तो फिर ऐसे सिचुएशन में पी और ई दोनों कंजर्व होंगे। तो ऑप्शन क्या कह रहा है, if both are free E is conserved but not P, गलत हो गया। If both are free P is conserved but not E, तो ये दो ऑप्शन तो हमारे गए। अब हमें सोचना है वाई इज फिक्स्ड पर। तो अगर हमने इसे फिक्स कर दिया, फिक्स करने के लिए लो मैंने इसे हाथ में पकड़ करके रख लिया, ठीक है ना। तो ये पेन ले लो, पेन को ही वाई मान लो, तो इसको मैंने यहाँ हाथ में पकड़ करके रख लिया, मैं यानी एक्सटर्नल एजेंट, तो मैंने फोर्स लगाई, यानी सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स लग रही है, मोमेंटम कंजर्व नहीं होगा। तो ये अगर फिक्स है तो मोमेंटम कंजर्व नहीं होगा, तो P is not constant if Y is fixed. अब देखो अब पंगा आता है, अब बहुत से लोगों की जमीन हिलेगी, ठीक है ना, धरती कांपेगी। अब जरा सुनो, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी या नहीं होगी, चलो ये बताओ, ठीक है ना। ये फिक्स्ड है, एक्सटर्नल फोर्स लग रही है, बताओ मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी या नहीं होगी। अब कहें एक्सटर्नल फोर्स लग रही है तो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व नहीं होगी, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी, तो मैकेनिकल एनर्जी इज कांस्टेंट। अब धरती हिली होगी कि ये क्या बोल गए, उल्टा तो नहीं बोल गए सर ना। यहाँ पर हमने इस पे एक्सटर्नल फोर्स लगा रही है, लगा रखी है। मैकेनिकल एनर्जी तब कंजर्व होती है, अब बोलो कब कंजर्व होती है, बोलो जब कोई एक्सटर्नल एजेंट ना हो, नहीं, थोड़ा सेंटेंस मॉडिफाई करो, जब एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन ना हो, ठीक है ना, वो तो हम जल्दबाजी में बोलते हैं, जब कोई एक्सटर्नल एजेंट ना हो। एक्चुअली में क्या है, एजेंट ना हो या एजेंट का वर्क डन ना हो, वर्क डन ना हो। तो एजेंट बेचारा इसको एक जगह पकड़ के खड़ा हुआ है, कोई हिल नहीं रहा, डिस्प्लेस नहीं हो रहा, फिक्स्ड है, तो वर्क डन जीरो है। तो एजेंट लग के भी ठीक है ना। वर्क डन जीरो है, नॉन कंजर्वेटिव कोई है नहीं, इसलिए मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्ड है। तो मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट है अगर वाई फिक्स्ड है, बट मोमेंटम कंजर्व नहीं है। था ना मजेदार? तो ऑप्शन हमारा इसमें आ गया y is fixed, E is conserved but not P, मतलब सेकंड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो मेरे ख्याल से अब तो ज्ञान के भंडार के कारण दिमाग के द्वार खुल गए होंगे, ठीक है ना। तो ये ऐसा होना ही चाहिए, जब आप सही से पढ़ते हो, कंसेप्ट अच्छे पढ़ते हो, अच्छा लगता है, ठीक है ना, अंदर से सेटिस्फैक्शन मिलता है कि हमने आज कुछ अच्छा किया है। चलते हैं आगे, ये भी अच्छा सवाल है, करो अटैम्प्ट। 45 सेकंड का टाइम है। मेरे ख्याल से ये जल्दी आ गया, ठीक है ना, इसमें इतना दिमाग नहीं लगाना पड़ा। दो सवालों ने अभी आपके दिमाग के घोड़े दौड़ा रखे थे, अब आप थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हो इसमें। तो मैं इसको रोक रहा हूँ। देखो बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन है। कहता है इन तीन पॉइंट पर पोटेंशियल 8 वोल्ट है। पोटेंशियल कहाँ कांस्टेंट होता है? इक्वी पोटेंशियल पर, यानी ये तीनों पॉइंट इक्वी पोटेंशियल पर लाई कर रहे होंगे। तो एक पॉइंट चेक करो एक्स एक्सिस पर है, एक पॉइंट चेक करो वाई एक्सिस पर है, और एक जेड एक्सिस पर है। तीनों का डिस्टेंस 1 मीटर है, सॉरी ये 1 मीटर है, ये भी 1 मीटर है, यानी ये तीनों लाई कर रहे हैं एक एक्स एक्सिस पर, एक वाई एक्सिस पर, एक जेड एक्सिस पर। तो यानी इन तीनों का इनका इक्वी पोटेंशियल हो गया, इसका इक्वी पोटेंशियल एक स्फीयर हो गया, तभी तो एक्स पर, वाई पर, जेड पर हर जगह पर पोटेंशियल कांस्टेंट है। तो अगर मैं आपको इक्वेशन बताऊं सर्कल की, तो जानते हो ना, X square plus Y square equals to R square, ये सर्कल की इक्वेशन होती है। तो स्फीयर की इक्वेशन होती है X square plus Y square plus Z square equals to R square, ये होती है स्फीयर की इक्वेशन। रेडियस की जगह आ गया 1 स्क्वायर, सही है। अब वो कहता है बताओ भाई इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा, तो जरा दिमाग लगाओ, ठीक है, चेक करो। अगर आप इसमें 1 1 1 पुट करोगे तो लेफ्ट और राइट बराबर हो जाएगा, यानी ये पॉइंट भी स्फीयर के ऊपर ही लाई करेगा, और इस स्फीयर के ऊपर लाई करने वाला हर पॉइंट इक्वी पोटेंशियल पर लाई कर रहा है, इसलिए उसका पोटेंशियल सेम रहेगा। तो आंसर हो गया 8 वोल्ट, ऑप्शन सी करेक्ट। अब आप सोच रहे हो सर लेवल तो एकदम से ऐसे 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 जा रहा है, तो मैं पहले बोला था शुरू शुरू में थोड़ा वार्म अप कर रहे हैं, फिर आपको मज़ेदार कंसेप्ट सिखाऊंगा, आपकी बुद्धि खुल जाएगी, इलेक्ट्रोस्टैटिक में आप रोना बंद कर दोगे। चलते हैं आगे। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग था सवाल। हाँ, एक और इंटरेस्टिंग सवाल आया, अटैम्प्ट करो, 45 सेकंड का टाइम है।
तो अब मैं रोक रहा हूं इसको। इसमें से एक भी, सिर्फ एक प्रॉब्लम वो रिंग वाला छोड़ करके बाकी एक भी प्रॉब्लम ऐसा नहीं है जो बहुत हार्ड है। हर प्रॉब्लम आपने कहीं ना कहीं सीखा हुआ है। अब सर हमने ये तो नहीं सीखा, सीखा है, आपने इस जैसा एक प्रॉब्लम सीखा है। मैं याद दिला दूं, आपने पेंटागन का प्रॉब्लम सीखा है जिसमें चार, अब हाँ हाँ बोलना शुरू करेंगे, जिसमें चार वर्टेक्स पर चार्जेस होते हैं, पांचवें पर चार्ज नहीं होता और हमें फील्ड निकालनी होती है, सीखा है ना? तो ये आपने सीखा है। तो मैंने उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई किया है। पेंटागन की जगह इनके खानदान का सबसे बुजुर्ग शख्स जिसका नाम है पॉलीगन, वो हमने ले लिया, यानी एन साइडेड डायग्राम। ये कहता है एक जगह पर चार्ज नहीं है, ठीक है ना, बाकी एन जगह पर क्यू चार्ज, एन माइनस वन जगह पर क्यू चार्ज है। तो बताओ वी बाई ई का रेशियो सेंटर पर क्या होगा, डिस्टेंस सेंटर कॉर्नर का आर दे रखा है। तो देखो बेटा तरीका बहुत ही सिंपल है, वैसा ही बस कंसेप्ट आने चाहिए। मैं वही तो बोल रहा हूँ, अगर आपको कंसेप्ट आते हैं और उनसे खेलना आता है तो आपकी ज़िंदगी आसान है, नहीं आता तो भाई हमेशा भारी रहेगी ज़िंदगी। तो ये हमारे पास एन माइनस वन चार्जेस है, एक जगह पर चार्ज उड़ा दिया तो भाई पॉलीगन के सेंटर पर फील्ड वेक्टर क्वांटिटी होती है तो नेट फील्ड जीरो होगी। इसका मतलब क्या निकला, इन एन माइनस वन की फील्ड, अभी थोड़ी देर पहले भी तो ऐसा ही देखा था, सर्कल वाला जो सवाल था छोटा सा एलिमेंट काटा था, तो इन एन माइनस वन चार्ज की फील्ड इस एक चार्ज की फील्ड के इक्वल और अपोजिट होगी। तो फील्ड की value due to N minus one charge वो एक चार्ज की फील्ड के बराबर हो गई, यानी के क्यू बाई आर स्क्वायर। तो ये तो मुसीबत कटी फील्ड की। अब पोटेंशियल पर आते हैं। तो इस जगह पर पोटेंशियल, पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी होती है, वेक्टर थोड़ा ना होती कि पता चले एन माइनस वन का पोटेंशियल आखिरी वाले के इक्वल अपोजिट कर दिया, भाई कहाँ से करोगे, डायरेक्शन ही नहीं होता। तो इन एन माइनस वन का पोटेंशियल हो गया के जोड़ो N minus one Q divided by R. अब आपको वी बाई ई का तो कौन सा भारी था आप मेरे को बताओ ये सवाल, कंसेप्ट से ही तो खेलना था, ठीक है, तो यही तो हमारा एम है, कंसेप्ट से खेलो। तो वी बाई ई, तो जैसे ही आप इसको डिवाइड करोगे तो के क्यू बाई आर कटेगा, बचेगा N minus one R. Option B correct. चलते हैं आगे। चलो ये तो अटेम्प्ट करो, ये तो आपका जाना पहचाना फेवरेट प्रॉब्लम है। पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है ओ और ए के बीच का।
तो अब मैं इसको रोकूं, इतनी देर में आपका आ जाना चाहिए। एक मिनट तक का मैंने आपको तकरीबन टाइम दे ही दिया इसके अंदर। देखो आपको ओ और ए के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, मतलब हमें V A minus V O निकालना है। तो इसको हमने नाम दे दिया डेल्टा वी। फील्ड देखो बेटा यूनिफॉर्म है और यूनिफॉर्म फील्ड में पोटेंशियल डिफरेंस का वही डॉट प्रोडक्ट वाला तरीका हमेशा परफेक्ट रहता है। तो minus E vector dot delta R vector, ठीक है। अब हम इसको अटैम्प्ट करेंगे तो V A minus V B क्यों लिख दिया, V A minus V O लिखना है मेरे को, सॉरी। सिंप्लीफाई करते हैं तो V A minus V O minus, अब फील्ड को वेक्टर फॉर्म में लिख लो तो वो हो गया E cos theta I cap plus E sine theta J cap, ठीक है। डेल्टा आर तो फाइनल माइनस इनिशियल, तो D I cap plus D J cap और जीरो के कैप लिखने की जरूरत नहीं है। डॉट प्रोडक्ट ले लो तो माइनस तो बाहर ही रहने दो, E D cos theta plus E D sine theta. तो ये हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू आ गई। अब चेक करते हैं ऑप्शन, तो E D cos theta plus sine theta तो है पर माइनस साइन नहीं है, यहाँ पर माइनस साइन है, यहाँ पर नहीं है, तो हमारा ऑप्शन इसके अंदर जाएगा नन ऑफ दीज, ठीक है ना। तो अगर ये सिंपली बोल देता, ये पॉइंट लोकेट करके नहीं देता कि ओ और ए के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस बताओ, तो हम फिर दोनों ऑप्शन ले सकते थे, माइनस वाला भी और प्लस वाला भी। सिंपली बोल देता फाइंड आउट पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है ना, बिटवीन दीज पॉइंट्स, यहाँ पॉइंट के नाम नहीं देता, इनिशियल फाइनल डिफाइन नहीं करता, तो फिर हम इसमें प्लस माइनस दोनों ऑप्शन ले सकते थे, जैसे वो रिंग वाला सवाल था, ठीक है ना। बट यहाँ इसने डिफाइन कर दिया कि ओ और ए के बीच का, तो ओ इनिशियल हो गया, ए फाइनल हो गया, तो फिर हमारी मजबूरी होगी पोटेंशियल डिफरेंस हम बिल्कुल एक्यूरेट निकालेंगे जैसा हमारा ऑप्शन मिलेगा। नहीं मिल रहा तो नन ऑफ दीज। चलते हैं आगे। ये लो, ये तो आपके लेवल का मस्त प्रॉब्लम है, अटेम्प्ट करो 45 सेकंड। ओरिजिन पर फोर्स निकालनी है तो पहले फील्ड निकालो।
तो मैं इसको रोक रहा हूँ, ज़्यादा टाइम लग रहा है आपको इसमें। देखो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे del V by del x. तो del V by del x और कहाँ पर, ओरिजिन पर, तो zero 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 x Y Z की जगह पुट कर देंगे डिफरेंशिएशन के बाद। तो del V by del x यहाँ आ गया सिक्स, यहाँ एक्स का डिफरेंशिएशन हो गया वन, बचा हमारे पास माइनस एट वाई स्क्वायर, यहाँ एक्स है नहीं तो ये जीरो, अगला भी जीरो, अगला भी जीरो। अब इसमें आप एक्स और वाई और जेड की जगह जीरो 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 पुट कर दो, ये बचा six. Similarly del Y sorry del V by del Y calculate करते हैं ओरिजिन पर। तो अब वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन पहला जीरो हो गया, दूसरा हो गया माइनस सिक्सटीन वाई, तीसरा हो गया माइनस एट, और ये हमारे पास हो गया प्लस सिक्स जेड, ये हो गया जीरो, ठीक है ना। अब इसमें हम y और z और x तो है ही नहीं, तो जीरो जीरो डालेंगे, बचेगा minus eight. Last del v by del z origin पर, तो ये आ गया इसका डिफरेंशिएशन जीरो, अगले का जीरो, फिर जीरो, फिर सिक्स वाई, ठीक है ना, और माइनस एट जेड। तो मजे की बात है दोनों जीरो पुट करने पर ये जीरो हो गया। तो ओरिजिन पर जो फील्ड हमारे पास आ गई ई वेक्टर, फील्ड का formula minus del V by del x I cap. मैंने कहा ना आपसे हर कंसेप्ट पर सवाल रखा हुआ है, del Y J cap, del V by del Z K cap, ठीक है ना। तो ये पार्ट तो जीरो हो गया, तो फील्ड का हमारे पास वैल्यू आ गया माइनस सिक्स आई कैप और plus eight J cap. Option देखो जरा, आपको आंसर मैग्नीट्यूड में निकाल के देना है, तो हम क्या पागल हुए जो वेक्टर लगाते घूम रहे हैं, तुरंत इसका मैग्नीट्यूड लेंगे तो ये वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमारे पास आ गया टेन न्यूटन पर कूलम। फोर्स निकालनी है तो फोर्स का वैल्यू हो गया क्यू ई, क्यू कितना है टू कूलम, तो क्यू ई करते ही हमारे पास आ गया ट्वेंटी कूलम का, ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स, ठीक है ना। तो अब आप ऑप्शन चेक करो, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। हो गया ना सारी चीज रिवाइज एक ही बार में, चलते हैं आगे। हम्म, ये रहा आपके लिए फिर से पोटेंशियल कंसेंट्रिक शेल का सवाल, 45 सेकंड से 1 मिनट तक का टाइम आप ले सकते हो।
तो मैं इसको अब रोक रहा हूं। देखो ऐसे किसी भी प्रॉब्लम को करने के लिए सबसे पहला काम, देखो डेंसिटी दे रखी है तो आप फट से इधर का चार्ज लिखो, डेंसिटी इंटू एरिया, एरिया हो गया फोर पाई ए स्क्वायर, इसका चार्ज लिखो तो वो हो गई plus sigma four pi B square, इसका चार्ज लिखो तो ये हो गया minus sigma four pi C square. अब करना क्या है उस पर गौर करो, आपको ए का पोटेंशियल निकालना है तो सबका कंट्रीब्यूशन लेना पड़ेगा, ठीक है ना। तो पोटेंशियल एट पॉइंट ए, तो इसके लिए तो सरफेस वाला फॉर्मूला, पहले जनरल फॉर्मूला लिखो K Q one by A. इसके लिए इनसाइड वाला, इनसाइड में वही कंट्रीब्यूशन जाता है जो सरफेस पर होता है, तो K Q two by B, अगले का भी वही K Q three by C. अब आप Q one Q two Q three put करो तो पोटेंशियल की वैल्यू जैसे ही आप बेटा यहाँ क्यू वन पुट करोगे तो ये बनेगा सिग्मा फोर पाई ए स्क्वायर में से ए कट जाएगा, तो ये बचेगा माइनस के, ठीक है ना, माइनस के सिग्मा फोर पाई ए। सिमिलरली अगले में आप पुट करोगे तो बी से बी कट जाएगा, plus sigma sorry K sigma four pi B, last में बचेगा K sigma minus K sigma four pi C. Common क्या है, के कॉमन है, सिग्मा कॉमन है, फोर पाई कॉमन है, बचा क्या minus A plus B minus C. K की वैल्यू भी डाल दो, one by four pi epsilon naught, चार पाई तो निकल ली, ठीक है ना, बचा क्या sigma by epsilon naught times B minus A minus C. Option में लाओ sigma by epsilon naught B minus A minus C, C option correct हो गया। मुश्किल नहीं था पर रिवाइज करा दिया इसने सारा का सारा पूरा स्फेरिकल। अब मैंने ए पर निकाला तो अब आपकी भी तो जिम्मेदारी है बी पर कैलकुलेट कर लो, सी पर कर लो, ताकि हर तरीके से आपको एग्जाम में परफेक्ट हो जाओ, ठीक है ना। चलते हैं आगे। ये आ गया आपका सॉलिड स्फीयर यानी नॉन कंडक्टिंग स्फीयर का प्रॉब्लम। करो अटेम्प्ट 45 सेकंड। तो मैं इसको रोक रहा हूं। देखो आपको क्या करना है, सॉलिड स्फीयर है, रेडियस आर का चार्ज यूनिफॉर्मली, हमें पता करना है कि वो कौन सी जगह होगी जहां इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल इस half of the potential at the centre और उसका डिस्टेंस बताना है सरफेस से। तो पहले एक बार वापस से ग्राफ रिवाइज करो। इसका नॉन कंडक्टिंग स्फीयर का ग्राफ हमेशा फायदा देता है। देखो बेटा सेंटर पर अभी आपने सीखा था पोटेंशियल सबसे ज्यादा होता है three by two K Q by R.
ठीक है ना। सरफेस पर पोटेंशियल होता है के क्यू बाई आर और इसके बाहर पोटेंशियल के क्यू बाई आर से कम होता है। अब हमें वो जगह ढूंढनी है जहां पोटेंशियल सेंटर के पोटेंशियल का आधा हो, ठीक है ना। तो उस पी पॉइंट पर पोटेंशियल सेंटर के पोटेंशियल का आधा हो तो three by four K Q by R. थोड़ा सा बुद्धि लगाना, थ्री बाय फोर यानी पॉइंट सेवन फाइव, फैक्टर वन से कम हो गया। क्योंकि सॉलिड स्फीयर में एक पंगा हमेशा रहता है कि हम जो फॉर्मूला लगाएंगे पॉइंट को पता करने के लिए वो इनसाइड वाला लगाएं या आउटसाइड वाला। फेज़ वन में मैंने आपको इनसाइड वाला सिखाया था, तो मैंने जस्ट उसका उल्टा यहाँ पर रखा है। आप चेक करो, ये जो पोटेंशियल है ये सरफेस के पोटेंशियल से कम है और वो कहाँ पर होगा, आउटसाइड में होगा। इसका मतलब हमारा पॉइंट पी आउटसाइड में लाई करेगा। तो आउटसाइड के पोटेंशियल का फॉर्मूला डाला के क्यू बाय एक्स, ठीक है ना, या के क्यू बाय are लिख लो। के क्यू के क्यू कट गया, एक्स की वैल्यू आ गई फोर आर बाई थ्री। ये एक्स है कहाँ से, इसके सेंटर से। हमें कहाँ से चाहिए, सरफेस से चाहिए। तो फ्रॉम सरफेस अगर हम डिस्टेंस निकालें तो ये डिस्टेंस हमारे पास आ जाएगा four R by three minus R, ठीक है। तो रिजल्ट बचेगा आर बाई थ्री। तो सरफेस से आर बाई थ्री डिस्टेंस बाहर जो पोटेंशियल होगा वो सेंटर के पोटेंशियल का हाफ होगा, that means three by four K Q by R. तो हो गया ये चीज़ भी रिवाइज, तो ऑप्शन सी करेक्ट। चलते हैं आगे। हम्म, ये वाला आपका अर्थिंग का प्रॉब्लम आ गया, अटैम्प्ट करो, 45 सेकंड का टाइम है। तो मैं इसको रोकूं? मेरे ख्याल से जिन बच्चों ने लेक्चर देख रखे हैं मेरे, ठीक है ना, तो उनका तो आंसर फटाक से आ गया होगा, क्योंकि उनको ट्रिक तो वो बताइए कि इनसाइड में कैसे निकालते हैं हम लोग। तो हमें दे रखे हैं दो कोसेंट्रिक, अ, स्फीयर, जिसका रेडियाई ए और बी है, अंदर वाले का रेडियाई ए, बाहर वाले का रेडियाई बी है, and the outer sphere is given a charge Q, ठीक है। तो हमने आउटर स्फीयर को चार्ज क्यू दे दिया। Then the charge on the inner sphere कितना होगा, तो हमें अंदर वाले स्फीयर का चार्ज कैलकुलेट करके देना है। तो इनर शेल की अर्थिंग कर रखी है, तो मैंने इसकी कर दी अर्थिंग, ठीक है ना। अब देखो कंसेप्ट तो ये कहता है जहाँ की अर्थिंग हो वहाँ का पोटेंशियल जीरो है, तो हम फर्स्ट शेल का पोटेंशियल जीरो कर देते हैं। तो यहाँ का चार्ज क्यू डैश ले लेते हैं, तो के क्यू डैश बाई ए, और बाहर वाले का कॉन्ट्रीब्यूशन मिल गया के Q by B equals to zero कर दिया। यहाँ से क्यू डैश की वैल्यू आ गई minus A by B into Q. अब आप ऑप्शन चेक कर लो, minus Q A by B, यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा इसका करेक्ट आंसर है। चलते हैं आगे।
ये देखो, ये फिर से एक कंसेप्चुअल प्रॉब्लम है, आपको इसमें सिर्फ 45 सेकंड मिलेंगे। करो बेटा। कंडक्टर, कंडक्टर के अंदर कैविटी, इस तरीके के प्रॉब्लम जो है ये भी आपके एग्जाम में काफ़ी आए हुए हैं, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर रखा हुआ है। आई थिंक इतनी देर बहुत है, इसमें आ जाना चाहिए। देखो कंडक्टर की प्रॉपर्टीज हम यहाँ पर लगाएंगे। देखो यहाँ क्यू चार्ज है तो इसके इनर सरफेस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन आर के हिसाब से होगा, क्योंकि charge density charge per unit area होती है। जहां सरफेस ज़्यादा कर्व्ड होता है वहां का एरिया कम, वहां डेंसिटी ज़्यादा, जहां फ्लैट होता है वहां डेंसिटी कम। तो ये तो तय है, ए पर थोड़ा फ्लैट है, बी पर थोड़ा नैरो है, तो ए पर डेंसिटी चार्ज की ज़्यादा होगी, मतलब इधर नेगेटिव, सॉरी कम होगी, मतलब इधर नेगेटिव चार्ज का डिपोजिशन कम, बी पर नेगेटिव चार्ज का डिपोजिशन ज़्यादा, तो sigma B greater than sigma A, ठीक है ना। अच्छा, तो इसलिए दूसरा ऑप्शन देखोगे चार्ज डेंसिटी इक्वल वाला, ये तो वैसे ही गलत हो गया। फील्ड की बात कर लें तो दोनों पॉइंट के डिस्टेंसेस अलग-अलग हैं, तो यहाँ जो फील्ड होगी और यहाँ जो फील्ड होगी वो भी अलग-अलग आपको मिलने वाली है, फील्ड भी सेम नहीं होगी, तो E A not equals to E B. तो ऑप्शन फर्स्ट भी हमारा गलत हो गया। ऑप्शन सी पर आते हैं, potential at A equals to potential at B. अब पोटेंशियल में ध्यान रखो, ये मेटलिक कैविटी है, ठीक है ना, मेटल के अंदर कट करी गई कैविटी है, ठीक, और मेटल यानी कंडक्टर हो गया। कंडक्टर की प्रॉपर्टी होती है उसके सरफेस पर हर जगह पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है, तो potential at A equals to potential at B. Reason इसका ये है कि ये एक कंडक्टर है और कंडक्टर में हमेशा पोटेंशियल आपको कांस्टेंट मिलेगा, तो इसका करेक्ट आंसर हमारा सी है। तो ये भी एक अच्छा कंसेप्चुअल था, मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा। चलते हैं आगे। देखो ये फिर से एक कंसेप्चुअल है, तो अटेम्प्ट करो, 30 सेकंड का टाइम इसमें सिर्फ है। इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स की प्रॉपर्टी के ऊपर ये बेस्ड है। आ गया होगा इतनी देर में, ठीक है। फील्ड लाइंस की क्या प्रॉपर्टी होती है, जहां फील्ड लाइंस पास पास होती है वहां फील्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, जहां फील्ड लाइन दूर दूर होती है वहां फील्ड स्ट्रेंथ कम होती है। तो ए और बी में फील्ड लाइंस यहाँ नैरो है, यहाँ दूर है, तो E A greater than E B. अब इसमें खाली फील्ड तो पूछी नहीं मैंने, पोटेंशियल भी पूछा है। तो पोटेंशियल का कंसेप्ट वो तो वैसे भी आप जानते हो, फील्ड के पैरेलल चलने पर पोटेंशियल डिक्रीज होता है, यानी ए का पोटेंशियल कम होगा और बी का पोटेंशियल जो होगा ज़्यादा होगा, तो V A less than V B. अब ऑप्शन मिलाते हैं तो E A greater than E B, पहला ऑप्शन करेक्ट मिल गया। E B less than E A, ये तो वैसे ही गलत हो गया। V A greater than V B, नहीं, V A less than V B, यानी ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी इसके राइट आंसर है। तो मोर देन वन चॉइस वाला क्वेश्चन बन गया था, बट वो डरो मत, एग्जाम में तो वही उसी तरीके से आएगा, 1 and 2 are correct, 2 and 3 are correct, तो सिंगल चॉइस बना के ही आपको देगा। चलते हैं आगे। हम्म, ये भी प्रॉब्लम छोटा सा प्रॉब्लम है, ज़्यादा टाइम नहीं, इसमें 30 से 40 सेकंड का टाइम सिर्फ लो, अटेम्प्ट करो। हम फ्लक्स पे आ गए, अभी तक देखो फ्लक्स का एक भी सवाल नहीं था, अब लगातार लाइन से फ्लक्स के प्रॉब्लम मिलेंगे। फिर डायपोल का है, तो मैं इसको रोक दूं। बहुत सिंपल टेक्निक है, जो हमारा 100 मीटर स्क्वायर एरिया वाला चीज़ है ये एक्स वाई प्लेन में है, तो इसका एरिया वेक्टर हो गया जेड एक्सिस की तरफ। एरिया वेक्टर हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, तो एरिया वेक्टर की वैल्यू आ गई 100 के कैप। आपको क-, क्या कैलकुलेट करना है, फ्लक्स। फ्लक्स का फॉर्मूला हो गया E vector dot A vector, ठीक है ना। डॉट प्रोडक्ट लोगे, सिर्फ के कैप का टर्म इसमें है, तो के और के आपस में मल्टीप्लाई कर लो तो 100 रूट थ्री ये हमारे पास फ्लक्स का वैल्यू आ गया। अब 100 रूट थ्री तो नहीं दिख रहा, रूट थ्री की वैल्यू डाल दो 1.732, तो 173.2 ये हमारा फ्लक्स हो गया, ऑप्शन सी करेक्ट। चलते हैं आगे। हम्म, ये आपका पोटेंशियल एनर्जी से एसोसिएटेड प्रॉब्लम है, करो अटैम्प्ट। इसके लिए आपको 45 सेकंड से 1 मिनट तक का टाइम मिलेगा।
तो I think मैं इसको रोक रहा हूँ, आपका आ जाना चाहिए रिजल्ट इतनी देर में। क्या कह रहा है, ये कह रहा है अगर इस सिस्टम की, इस पूरे कॉन्फ़िगरेशन की इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी जीरो है तो कैपिटल क्यू का वैल्यू कितना होगा। तो हमें मजबूरी है भाई, हमें पूरी इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी लिखनी पड़ेगी, जीरो करना पड़ेगा तब रिजल्ट आएगा। ये साइड ए है, ये साइड भी ए है, ये साइड हो गई रूट टू ए। तो पेयर बनाते हैं, इसकी पोटेंशियल एनर्जी हो गई K Q Q by A. Next इसकी पोटेंशियल एनर्जी हो गई K Q square by A. Next इसकी पोटेंशियल एनर्जी हो गई K Q Q by root two A, और हमने सबको उठा के जीरो कर दिया। ये ध्यान रखना हमें कैपिटल क्यू का वैल्यू निकालना है। अच्छा, दोनों में सब, इन तीनों में कॉमन क्या है, स्मॉल क्यू, ठीक है ना, के स्मॉल क्यू और ए, ये सब में से कैंसिल आउट हो लिया। बचा क्या, यहाँ बचा कैपिटल क्यू, यहाँ बचा स्मॉल क्यू, यहाँ बचा capital Q by root two equals to zero. इसको उधर भगाओ तो कैपिटल क्यू की वैल्यू आ गई negative root two Q by root two plus one, ठीक है, इतना हमारा आंसर आ रहा है। अब जरा ऑप्शन में चेक करो, नेगेटिव क्यू, देखो एक भी ऑप्शन नहीं दिख रहा, तो इसका <laughs> नन ऑफ दीज भी नहीं है, तो इसका मतलब क्या, सवाल गलत नहीं है, थोड़ा सा हमें मॉडिफाई करना पड़ेगा। चेक करते हैं, रूट टू प्लस वन, तो नीचे रूट टू प्लस वन इसमें दिख रहा है, बट ऊपर हमें ये रूट टू का फैक्टर नहीं दिख रहा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको रैशनलाइज करना पड़ेगा। दो चॉइसेस है, या तो रूट टू माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें, तो ऐसा होने पर नीचे हमारे पास बचेगा सिर्फ और सिर्फ वन, ऊपर बचेगा root two times root two minus one, वो भी नहीं दिख रहा। तो दूसरा ऑप्शन क्या है, रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो, तो ऊपर आ गया माइनस टू क्यू, नीचे बन गया टू प्लस रूट टू। अब आप चेक कर लो, आपको आंसर इसमें दिख जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड करेक्ट। तो थोड़ी सी ट्विस्टिंग थी इसलिए प्रॉब्लम अच्छा था, पोटेंशियल एनर्जी भी रिवाइज होगी, सिस्टम की रिवाइज होगी, प्लस हमें अननोन चार्ज निकालना आ गया। चलते हैं आगे। हम्म, ये आपका सिंपल प्रॉब्लम है पर कंसेप्चुअल है, अटेम्प्ट करो आप इसको, सिर्फ थर्टी सेकेंड का टाइम है। तो मैं इसको रोकूं, क्या पूछ रहा है ये, मतलब बिल्कुल स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है आपका, इस तरीके का प्रॉब्लम का चांसेस मैक्सिमम समझ लो, और स्टूडेंट के कंफ्यूज भी होने का चांस मैक्सिमम है, ठीक है ना। बहुत से बच्चे इस चीज़ को नहीं जानते, कंफ्यूज हो जाते हैं अगर उन्होंने सही से नहीं पढ़ाई करी हुई हो। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि Consider the charge configuration and a spherical Gaussian surface, ये आपको स्फेरिकल गॉसियन सरफेस से रखा है। Then electric field at the surface will be due to. तो इस सरफेस के ऊपर कोई भी पॉइंट ले लो, कहीं पर भी ले लो, इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी वजह से होगी? तो बहुत से बच्चे वही गॉस थ्योरम उनके दिमाग में गूंजता रहता है कि चार्ज एनक्लोज्ड वाले की वजह से ही होगी। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता। किसी भी गॉसियन सरफेस पर फील्ड हर किसी की वजह से होती है, अंदर वाले चार्ज की वजह से भी, बाहर वाले चार्ज की वजह से, हर चार्ज की वजह से भी। बट जब हम फ्लक्स कैलकुलेट करते हैं तो जो बाहर वाले चार्जेस होते हैं उनकी वजह से फ्लक्स कैंसिल आउट हो जाता है और फ्लक्स में कंट्रीब्यूशन सिर्फ सरफेस के अंदर वाले चार्ज का बचता है। तो कंसेप्ट ये है कि फील्ड में कंट्रीब्यूशन हर चार्ज का होगा, बट फ्लक्स में कंट्रीब्यूशन सिर्फ और सिर्फ इनसाइड वाले चार्ज का होगा। तो आपसे क्या पूछ रहा है वो? इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है, तो उसमें कंट्रीब्यूशन इसका, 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 तीनों का होगा। तो ऑल द चार्जेस, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। तो इसमें कभी कंफ्यूज नहीं होना, क्वेश्चन में हमेशा चेक कर लेना फील्ड पूछा है या फ्लक्स पूछा है। ठीक है, चलते हैं आगे। ओके, ये आपका फिर से गॉस थ्योरम का क्यूब वाला सवाल है, अटेम्प्ट करो। इसमें 30 से 45 सेकंड, ज़्यादा टाइम आपको नहीं लेना चाहिए। तो आ गया होगा, मैं इतने पे ही रोक रहा हूँ उसको। हमें दे रखा है एक long string, linear charge density उसकी लैम्डा है, क्यूब से पास कर रही है, मैक्सिमम फ्लक्स निकालना है। तो मैक्सिमम फ्लक्स कब होगा? जब मैक्सिमम चार्ज एनक्लोज्ड हो, और वो तब होगा जब लेंथ मैक्सिमम है, वो तब होगा जब क्यूब का बॉडी डायगोनल एनक्लोज्ड हो। ठीक है ना। तो ये रहा क्यूब, और इसमें मैक्सिमम फ्लक्स हमें तब मिलने वाला है जब हम रॉड को उसके बॉडी डायगोनल, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक के बीच में ऐसे पास कराएँ। अब लेंथ कितनी होती है? तो बॉडी डायगोनल की लेंथ होती है रूट थ्री एल, ठीक है ना। तो ये जो चार्ज एनक्लोज्ड मिल गया, ये मिल गया root three times L. Length हमें क्यूब की कितनी दे रखी है? ए दे रखी है, तो रूट थ्री टाइम्स ए और into linear charge density lambda. अब मैक्सिमम फ्लक्स का वैल्यू कितना हो गया? क्यू एनक्लोज्ड, यानी root three lambda A by epsilon naught. This is the value of maximum flux. Option मिला लो, root three lambda A by epsilon naught, option third करें। मेरे सिंपल था, आराम से आ गया होगा। चलते हैं आगे। हम्म, ये फिर से आपका गॉस थ्योरम का कंसेप्चुअल प्रॉब्लम है, 30 सेकंड का टाइम है, आपको ये एस सी वर्मा में भी दिख जाएगा, ठीक है ना। अटेम्प्ट करो।
तो मैं इसको रोकूं अब। देखो ये कह रहा है पी पर हम एक चार्ज रख रहे हैं और वो चार्ज है पॉजिटिव, तो इधर आपने प्लस क्यू चार्ज रखा, ये कंडक्टर है, तो कंडक्टर के साथ में अगर आप चार्ज रखोगे तो इसके अंदर इंडक्शन होगा, सामने आएगा नेगेटिव अपोजिट चार्ज और बाकी रिमेनिंग पर चला जाएगा पॉजिटिव क्यू, सही है। तो ये हो गया हमारा पूरा कंडक्टर के ऊपर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। देखो इंडक्शन इन कंडक्टर का भी कंसेप्ट यहाँ पर आ गया। अब वो क्या कह रहा है, ये जो क्लोज्ड सरफेस है बताओ इससे इस पे से आने वाला फ्लक्स कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, किस तरीके का होगा। तो अब देखो इसने कैसा चार्ज एनक्लोज किया, पॉजिटिव चार्ज एनक्लोज किया, इसलिए जो इसका फ्लक्स रहेगा वो कैसा आएगा, पॉजिटिव। अगर सपोज करो हम यहाँ नेगेटिव क्यू चार्ज रखते तो इसके सामने पॉजिटिव आता, फिर इधर का फ्लक्स हमारा कैसा हो जाता, नेगेटिव हो जाता। तो मेरे ख्याल से पॉइंट समझ आ गया होगा, सिंपल प्रॉब्लम था, ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट है। हाँ ये देखो, ये आया हमारा वही पुराने कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड, जब हमने एक क्यूब को वेरिएबल फील्ड में रख दिया। देखो आपको आता है कंसेप्ट या नहीं आता, सीख के आए हो, मैंने फेज वन में सिखाया था इसको। अब देखें आप इसको अटैम्प्ट कैसे करते हो, करो अटैम्प्ट, 45 सेकंड तक का टाइम है। तो मैं इसको रोक रहा हूँ। बहुत सिंपल सा तरीका था, चेक करो ये फील्ड कहाँ की तरफ है, एक्स एक्सिस की तरफ है। तो जब फील्ड एक्स एक्सिस की तरफ है तो ये सरफेस, नीचे वाला सरफेस, बाहर वाला सरफेस, पीछे वाला सरफेस, इन सब के एरिया वेक्टर फील्ड के परपेंडिकुलर हो गए, सारे बेकार हो गए। कौन से सरफेस काम के हैं, एक राइट साइड वाला, एक लेफ्ट साइड वाला। तो राइट साइड वाला कितने डिस्टेंस पर है, ए पर। तो पहले यहाँ फील्ड का वैल्यू लिखो, इसमें एक्स की जगह ए डाल के, तो फील्ड हो गई ई नॉट ए की पावर थ्री बाई टू। यहाँ पर जब फील्ड लिखोगे लेफ्ट वाले सरफेस पर तो एक्स की वैल्यू जीरो हो गई, तो फील्ड की वैल्यू जीरो हो गई। तो फ्लक्स में कंट्रीब्यूशन एक्चुअली में कौन दे रहा है, राइट साइड वाला, इसका एरिया वेक्टर राइट की तरफ हो गया, एरिया की वैल्यू ए स्क्वायर हो गई, तो फ्लक्स की वैल्यू हो गई E into A square, sorry E into area, ठीक है ना। तो रिजल्ट आ गया ई नॉट ए की power three by two times A square, simplify कर लो, चार तीन सात, यानी ई नॉट ए की पावर सेवन बाई टू। अब आप ऑप्शन चेक करो, ई नॉट ए की power seven by two, fourth option correct है। मेरे ख्याल से अब तो इसमें कॉन्फिडेंस आ गया होगा भाई, ठीक है ना, कि ये क्यूब व्यूब वाले सवाल जो होते हैं ये बहुत टाइम से चले आ रहे हैं, तो इस तरीके के सवाल हमेशा करके जाने चाहिए, कभी भी आ सकता है आपका ये एग्जाम के अंदर और गलत नहीं होना चाहिए। चलते हैं आगे।
ओके, अब आया आपके सामने डायपोल। तो अब डायपोल ही डायपोल चलेगा, ये आपका लास्ट सेक्शन बचा है अब डायपोल का, अच्छी तरीके से देख लेना, इसमें कुछ धमाकेदार प्रॉब्लम है, ठीक है ना, जो मजे आपको दिलाएंगे और कंसेप्ट आपका बिल्कुल टनाटन कर देंगे। तो सीखो, पहले आप इसको अटैम्प्ट करो, 45 सेकंड का टाइम है। मेरे ख्याल से इतनी देर में भी आ गया बहुत से बच्चों का, तो 45 सेकंड भी इस टाइप के प्रॉब्लम के लिए तो ज़्यादा ही है। रोक दूँ उसको, आ जाओ चलो सीख लेते हैं। क्या सिखाया था इसमें मैंने आपको, चेक करो। ये नेगेटिव चार्ज तो माइनस टू क्यू है मिला करके, positive charge plus two Q एक जगह पर है, तो इसको भी इन्हीं के अकॉर्डिंग दो पार्ट में ब्रेक कर दो, तो प्लस क्यू प्लस क्यू। अब एक ये बन गया डायपोल, डायपोल मोमेंट कहाँ से कहाँ की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, मैग्नीट्यूड क्यू ए, इसका डायपोल नीचे की तरफ, मैग्नीट्यूड क्यू ए। अब आपको डायपोल मोमेंट वेक्टर फॉर्म में चाहिए, देखो आंसर वेक्टर फॉर्म में चाहिए, खाली रिजल्टेंट नहीं चाहिए, वो तो हो जाता रूट टू क्यू ए। तो ये हो गया क्यू ए कॉमन ले लो, minus I cap minus J cap, तो Q A minus I cap minus J cap, option हमारा थर्ड करेक्ट हो गया। नेक्स्ट प्रॉब्लम पर आते हैं। ओके, ये आपका डायपोल का कंसेप्चुअल है, करो अटैम्प्ट। इसमें सिर्फ आपको 30 से 45 सेकंड के बीच का टाइम मिलेगा। तो मैं इसको रोक रहा हूँ। प्रॉब्लम बिल्कुल सिंपल है बट टेक्निकल है, ठीक है ना। प्रॉब्लम ये कह रहा है point P lies on the axis of dipole, तो ये रहा हमारा डायपोल और पॉइंट पी इसकी एक्सिस पर लाई कर रहा है, ठीक है ना। तो इस जगह पर जो फील्ड होगी वो ऑब्वियसली एक्सियल फील्ड होगी, और एक्सियल फील्ड कहाँ की तरफ होती है, अलोंग the dipole. क्या कहता है ये? ये कहता है the dipole is rotated by 90 degree anti clockwise. तो हम इस डायपोल को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे 90 डिग्री से रोटेट करने जा रहे हैं, तो घुमा दो इसको। तो डायपोल हमने ऐसे घुमा दिया। कहता है अब सेम पॉइंट पी पर जो फील्ड होगी वो कितने डिग्री से रोटेट करेगी। अब चेक करो बेटा, ये जो पी पॉइंट हो गया ये इसका इक्वेटोरियल लाइन हो गया। इक्वेटोरियल लाइन पर जो फील्ड होगी वो अपोजिट टू द डायपोल, यानी इधर की तरफ आ जाएगी, सही है। तो फील्ड पहले इधर थी, बाद में इधर हो गई, तो फील्ड घूमी ऐसे 90 डिग्री से घूमी, और कौन से सेंस में घूमी वो आप देख सकते हो, क्लॉकवाइज सेंस। तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो ऑप्शन ए करेक्ट। तो था ना सिंपल बट कंसेप्चुअल प्रॉब्लम। चलते हैं आगे।
हाँ, ये अच्छा प्रॉब्लम है, इसको अटैम्प्ट करो। 45 सेकंड का टाइम इसमें दिया आपको। तो आई थिंक मैं इसको स्टार्ट कर दूं अब, इतनी देर में आपका आ गया आंसर। ये कह रहा है electric field at a distance x on the axis of electric dipole is E. तो ई का मैग्नीट्यूड हो गया two K P by X cube. फिर आगे बोल रहे हैं electric field at distance x dash on equatorial line is also E. तो इक्वेटोरियल लाइन की फील्ड पर कितना डिस्टेंस पर, एक्स डैश डिस्टेंस पर भी ई है, तो इक्वेट कर देते हैं। तो इक्वेटोरियल का फॉर्मूला K P by X dash cube. क्या पूछ रहा है, एक्स डैश और एक्स का रिलेशन बता दो। तो एक्स डैश की वैल्यू निकालनी है, ये तो इधर से निकल गया, तो एक्स डैश की वैल्यू आ गई एक्स क्यूब बाय टू, तो सॉरी एक्स डैश क्यूब की वैल्यू, तो यहाँ से एक्स डैश की वैल्यू हमारे पास आ गई एक्स बाय टू की पावर वन बाई थ्री। तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो गया। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। ये आज के लेक्चर का सबसे जोरदार प्रॉब्लम है मेरे ख्याल से। ये ऐसा प्रॉब्लम है जो अगर आपके एग्जाम में आ गया तो सिर्फ 5% जनता ही कर पाएगी, उनको भी करना भारी पड़ जाएगा। तो ये तो भाई चैलेंज है, करके दिखा दो, एक मिनट के अंदर मान जाओ। तो एक मिनट का पूरा टाइम दिया, और अगर नहीं कर पाओ तो डरने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे कुछ एक आधे प्रॉब्लम होते हैं जो टीचर को सिखाने होते हैं, इसलिए मैंने इसको रखा है यहाँ पे। बहुत से बच्चों को समझ नहीं आ रहा होगा पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालने वाले हैं हम इसकी इंट्रैक्शन की, बड़ा अटपटा टाइप का सवाल दे दिया। चलो मैं इसको आपको परेशान नहीं कर रहा, मैं इसको आपको खुद ही सिखाता हूँ, ठीक है ना, अच्छे से सीख लो। ये प्रॉब्लम अपने आप में अनोखा प्रॉब्लम है, और मतलब मैं, मेरे दिमाग में क्या क्या था, एक्सियल लाइन के इंट्रैक्शन सिखाऊं, इक्वेटोरियल के इंट्रैक्शन सिखाऊं, तो मैंने सोचा ना एक्सियल की सिखाऊं ना इक्वेटोरियल जनरल की सिखा दो, तो बच्चे अपने आप हर जगह की इंट्रैक्शन की पोटेंशियल एनर्जी निकालना सीख जाएंगे, ठीक है ना। तो देखो तरीका, मेथड बड़ा सिंपल है, बट उसका रास्ता जो है ना वो थोड़ा सा टेढ़ा है।
यहाँ पर इस जगह पर हमने दूसरा डायपोल रखा हुआ है, ये थीटा एंगल है। देखो मेथड ये रहेगा, एक डायपोल की वजह से दूसरे डायपोल के पॉइंट पर पहले फील्ड का डायरेक्शन लिखो। तो इस जगह पर जो फील्ड होती है वो हम जानते हैं वो नेट फील्ड होती है, समथिंग इधर की तरफ होती है, यहाँ से कुछ अल्फा एंगल पर होती है, सही है। तो पहले ये फील्ड का फॉर्मूला, इसका नाम ई टू कर दूँ ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ई टू का फॉर्मूला हो गया इस जनरल पॉइंट, जनरल पॉइंट पर K P by R cube, तो K P two by R cube times root under one plus three cos square theta. जितने एंगल पर ये इंक्लाइंड है टेन अल्फा, उसकी वैल्यू हो गई टेन थीटा बाई टू। इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं, टेन को लिखा साइन बाय कॉस, तो sine theta by two cos theta. और क्योंकि हमें आगे अल्फा की ज़रूरत पड़ने वाली है तो पहली फुर्सत में हमने ये ट्रायंगल बना लिया। ये अल्फा हो गया, ये साइन थीटा हो गया, ये टू कॉस थीटा हो गया, और ये हमारे पास हो गया अंडर रूट इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, ठीक है ना। तो sine square theta plus four cos square theta, थोड़ा सा डायरेक्ट कर रहा हूँ, cos square theta plus sine square theta one होता है, तो चार कॉस स्क्वायर थीटा में से एक इसको दान कर दो तो बन जाएगा वन, तो one plus three cos square theta. तो एक बार वापस से मैं रिपीट करूं, पहले फील्ड लिखो, एंगल देखो फील्ड का। अब अगर यही एक्सियल लाइन होती तो अल्फा का कोई पंगा नहीं होता, क्योंकि फील्ड और डायपोल सेम डायरेक्शन में हो जाते। इक्वेटोरियल लाइन होती तो भी कोई पंगा नहीं होता, तो पंगे सिर्फ तब है जब जनरल पॉइंट है, इसलिए मैंने इसको सिखाना था। अब सीखो आगे। अब जो दूसरा डायपोल है जो इस जगह पर रखा गया है, ये हो गया पी वन, सही है। अब हम इन दोनों के बीच की पोटेंशियल एनर्जी बहुत आराम से लिख सकते हैं, minus P E cos theta. एक मेथड और था, हम इस डायरेक्शन की फील्ड लिखते हैं, इसको बोलते हैं radial field minus del V by del R. But क्योंकि वो आपके सिलेबस में नहीं आता रेडियल और डेल, पोलर और रेडियल फील्ड, इसलिए मैंने जनरली वो कंसेप्ट लगाया नहीं, तो आप थोड़ा हड़बड़ा जाते हैं। बेहतर है आप जो जानते हो मैंने उसी तरीके से लगाना है इसको। तो पोटेंशियल एनर्जी हो गई minus P one E two cos alpha. अब देखो हमारे पास था टेन अल्फा, ज़रूरत है कॉस अल्फा की, पुट करते हैं तो माइनस पी वन। अच्छा आप, मैंने पोटेंशियल एनर्जी निकाली है तो आप टॉर्क भी बता सकते हो, पी ई साइन अल्फा, ठीक है ना। तो मेरा काम, मैंने एक काम किया, आप दूसरा ज़रूर कर लेना ताकि हर तरीके से परफेक्ट हो जाए हम लोग। पी वन ई टू का बेटा वैल्यू डालो आप, तो K P two by R cube root under one plus three cos square theta times cos alpha. अब आप कॉस अल्फा का वैल्यू डालो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो two cos theta by root under one plus three cos square theta. तो ये तो चला गया, ठीक है, फाइनल आंसर आ गया माइनस टू के P one P two cos theta divided by R cube, ठीक है। तो ये हमारे पास इंटरैक्शन की पोटेंशियल एनर्जी आ रही है। अब आप ऑप्शन मिलाओ, माइनस टू के P one P two cos theta by R cube, option number B इसका राइट आंसर है। तो बहुत ही ज़्यादा आज का यूएसपी सवाल था, मज़ेदार सवाल था, नया सवाल था, मेरे ख्याल से शायद आपने ऐसा नहीं किया होगा प्रॉब्लम, ठीक है ना। बट ये एक प्रॉब्लम बहुत सारी चीज़ें आपको सिखा सकता है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर रखा। अब आपको टॉर्क जरूर निकालनी है, ठीक है ना। चलते हैं आगे। ओके, ये आज का आपका लास्ट प्रॉब्लम है। चलो फटाफट से अटैम्प्ट करो, और टॉर्क और वर्क के ऊपर है। जाते जाते मैंने बोला डायपोल में वर्क एनर्जी नहीं आया तो फिर क्या आया, ठीक है ना। तो अटैम्प्ट करो, 45 सेकंड का टाइम है। तो टाइम लग गया क्या आपको करने में? मैं इसको रोक रहा हूँ, आप स्मार्ट वर्क करो, ठीक है ना। आपको सर इसमें क्या स्मार्ट वर्क आ गया, देखो सुनो, मैक्सिमम टॉर्क पूछ रहा है, पीई होती है, और मैक्सिमम वर्क डन कितना होता है, टू पीई होता है। थोड़ा सा ऑप्शन भी गौर कर लिया करो, यानी टॉर्क जितनी होगी मैक्सिमम वर्क डन उसका डबल होगा। इसमें ऐसा नहीं है, इसमें भी ऐसा नहीं है, इसमें टॉर्क ये है वर्क डन ये आधा है, इसमें टॉर्क ये वर्क डन ये आंसर है। अब आप में से आंखें फाड़ फाड़ के देख रहे हो, अरे यार हमने क्यों नहीं किया। थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। ये नहीं हर सवाल बस बुद्धि बंद करिए शुरू हो गए करना, नहीं, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, सवाल और जल्दी हो जाएगा। अब सोचो जो बच्चा लगा पड़ा बेचारा एक मिनट तक इस प्रॉब्लम को करने में, और दूसरा वो जिसने बुद्धि लगा ली उसका जल्दी सवाल हो गया, वो टाइम अपना कहीं और इन्वेस्ट कर सकता है, अगले सवालों पे लगा सकता है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा ध्यान रखना आपको इन चीज़ों का। अब कैलकुलेशन कैसे करोगे, पी क्यू इंटू टी आप कर लोगे, इलेक्ट्रिक फील्ड आपको दे ही रखी है, तो बहुत बड़ा काम नहीं है, आप रिजल्ट निकालना, आपका ये आंसर आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से मज़ेदार लेक्चर था, ठीक है ना। तो आज इलेक्ट्रोस्टैटिक हमने हंसते खेलते कंप्लीट किया। अब आपको बस हंसते खेलते जो मैं TEST SERIES के प्रॉब्लम दे रहा हूँ उनको कंप्लीट कर लेना है, तो समझ लो आपका पूरा टॉपिक अच्छी तरीके से रिवाइज हो गया, ठीक है ना। तो अब इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम देख लो। बस अब आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक के कंसेप्चुअल और एडवांस टेस्ट से इतने प्रॉब्लम और प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम कर लिए, फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक में नीट के अंदर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा जो आप कर ना पाओ, ठीक है ना। तो इनको प्रैक्टिस कर लो। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you so much.